हाय एवरीवन, क्या हाल चाल, सभी का स्वागत है बेटा NEET Adda247 पे। My name is Nitesh Devnani और favourite chemistry educator and mentor. सभी का स्वागत है बेटा प्रहार में, जिसमें बेटा मैं आप लोगों को पूरी की पूरी केमिस्ट्री एक और बार क्वेश्चंस के फॉर्म में बेटा सारी की सारी चीज सिखा रहा हूं। कल हम लोगों ने बेटा क्लास 11th की Physical Chemistry फिनिश कर दी थी। जिन बच्चों ने अटेंड किया था उनको पता है कितना अमेजिंग तरीके से सेशन हुआ था। और आज बेटा हम लोग क्लास ट्वेल्थ की पूरी की पूरी Physical Chemistry कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। आज बेटा पहले सबसे पहले फ्लो समझ लीजिए कि क्या फ्लो होने वाला है आप लोगों का प्रहार का। आप लोग के बेटा तीन चैप्टर्स हैं अगर हम Physical Chemistry की बात करें, ठीक है। तो आप लोग के दो चैप्टर तो डिलीट हो गए बेटा, है ना, जो एक, एक आप लोगों का सॉलिड स्टेट था और एक आप लोगों की सरफेस केमिस्ट्री थी, वो तो बेटा डिलीट हो चुकी है। अब क्या है बेटा, आप लोगों के तीन चैप्टर बचे हैं ट्वेल्थ की Physical Chemistry में। कौन कौन से? सॉल्यूशंस हैं, केमिकल काइनेटिक्स है एंड इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ये तीन चैप्टर को कंप्लीट करेंगे ताकि बेटा आप लोगों के पूरे के पूरे ट्वेल्थ के, जो आपके ट्वेल्थ की Physical Chemistry है वो कंप्लीट हो जाए। उसके बाद बेटा अगर समय बचेगा तो जो इलेवेंथ के बेटा जो भारी टॉपिक्स है, कैसे हैं, जैसे बेटा इक्विलिब्रियम है, जैसे बेटा थर्मोडायनेमिक्स है, जो कि हाई वेटेज के चैप्टर्स होते हैं, उनके भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को कुछ करवा दूंगा ताकि एक बढ़िया तरीके से इलेवेंथ की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, सॉरी इलेवेंथ की Physical Chemistry भी बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाए, ट्वेल्थ की Physical Chemistry कंप्लीट हो जाएगी और नेक्स्ट डे से, कल से हम लोग बेटा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की तरफ मूव कर सके। यहाँ पे देखिए बेटा पूरा प्लानर दे रखा है आप लोगों को, यहाँ पे देखिए बेटा पूरा प्लानर दे रखा है। ये फोर्थ अप्रैल की क्लास बेटा ऑलरेडी हो चुकी है। आज क्या है बेटा, आज क्या है बेटा, फिफ्थ अप्रैल है। फिफ्थ अप्रैल में हम लोग Physical Chemistry कंप्लीट कर रहे हैं ट्वेल्थ की, ठीक है। कल बेटा अपन लोग ऑर्गेनिक कर लेंगे। यलगार टेस्ट सीरीज का लिंक बेटा मैं टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगा। सेशन होते से ही मेरे को एक बार याद भी दिला दिया करो, ठीक है। थोड़ा सा भाई भुलक्कड़ टाइप के हैं। यलगार बेटा फ्री टेस्ट सीरीज है केमिस्ट्री की, हर संडे को टेस्ट होता है, आप लोग इसमें बिंदास एनरोल करिए, ठीक है। तो ये आप लोगों का टेलीग्राम चैनल पर मैं दे दूंगा। आज बेटा ट्वेल्थ की Physical Chemistry फिनिश करते हैं। सबसे पहले बेटा दिल बना दीजिए चैट सेक्शन में, प्रहार के लिए बेटा आग लगा दीजिए चैट सेक्शन में कि हाजी सर हम लोग रेडी हैं और आज ट्वेल्थ की Physical Chemistry फिनिश करने वाले हैं। एक्साइटेड? स्टार्ट करें जी, स्टार्ट करें, बताइए जी, जनता जानना चाहती है बेटा, स्टार्ट करें या नहीं करें? रेडी? कॉपी पेन लेके बैठे हो? कॉपी पेन लेके बैठे हैं हम, कॉपी पेन लेके बैठे हैं। यलगार का सिलेबस बेटा जो आप लोगों का नेक्स्ट टेस्ट है वो सेवन, सेवेंथ अप्रैल को है। यलगार का जो सिलेबस है बेटा दैट इज ट्वेल्थ की chemistry, that is complete twelfth की केमिस्ट्री, ठीक है, जो सेवेंथ अप्रैल को टेस्ट है। और इसके बाद हम लोग बेटा फुल सिलेबस करेंगे। यलगार में बेटा सिर्फ और सिर्फ फुल सिलेबस करने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ फुल सिलेबस करने वाले हैं इसके बाद, ठीक है। सेवेंथ अप्रैल को तो आप लोगों का क्या है, ट्वेल्थ की केमिस्ट्री का, पूरी की पूरी ट्वेल्थ की केमिस्ट्री आप लोगों से पूछी जाएगी। स्टार्ट कर दें? फॉर्मूला शीट बेटा भेज दी है, टेलीग्राम चैनल पे भेज दिया, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रखिए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रखिए, मैंने टेलीग्राम चैनल पे बेटा भेज दी है। स्टार्ट करें?
चलिए चलिए चलिए, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। फॉर्मूला शीट बेटा आप लोगों को भेज दी है मैंने, कल ही भेज दी थी, ठीक है बेटा। टेलीग्राम चैनल तो ज्वाइन करने, ज्वाइन करना पड़ेगा ना, वहीं पर ही मिलेंगी बेटा सारी की सारी चीजें। आ जाओ जी, स्टार्ट करते हैं, आ जाओ जी, स्टार्ट करते हैं। देखो एक्शन प्लान आप लोगों को पता है, रफ्तार कंप्लीट हो चुका है, यलगार बेटा ऑलरेडी चल रहा है, प्रहार बेटा आप लोग के सेशन चल रहे हैं साढ़े छह बजे, चैप्टर वाइज सीरीज भी वापस आने वाली है, घबराइए नहीं। एक बार प्रहार के बाद बेटा, प्रहार के बाद मैं आप लोगों को चैप्टर वाइज सीरीज ही पढ़ाने वाला हूं, ठीक है। और जिद 2024 एक्सक्लूसिव neet रेप्लिकास, neet में जिस तरीके के सवाल आने वाले हैं वो भी बेटा आप लोगों का जल्दी ही लॉन्च होने वाला है, वो भी जल्दी लॉन्च होने वाला है, ठीक है। सर डर लग रहा है, डर वरने की बेटा कोई भी बात नहीं है, बस भटकना नहीं है बेटा आप ना, आपको दुनिया भटकाएगी, दुनिया बेटा आप लोगों को एकदम पीछे पड़ गई है लास्ट के एक महीने में आप लोगों को भटकाने के लिए। आपको बेटा भटकना नहीं है, जैसे जैसे मैं आप लोगों को गाइड करते हुए चल रहा हूं वैसे वैसे आप लोग पढ़ते हुए चलिएगा, फिर देखिए किस तरीके से आपका सिलेक्शन होता है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। स्टार्ट करें, स्टार्ट करें, चलो बेटा आ जाओ बेटा। जोश एकदम हाई लग रहा है आप लोगों का, मैंने, मैंने बोला था ना बेटा जनता आदी हो जाएगी, सेकंड सेशन तक आते आते जनता क्या हो जाती है बेटा, आदी हो जाती है, ठीक है, है ना। कल हमारे पास, कल हमारे पास बेटा भरपूर बच्चे आए थे, सेकंड क्लास तक आते आते बेटा जनता क्या हो जाती है, आदी हो जाती है। तो इतना ही मोटिवेशन रहता है बेटा ऑनलाइन में। चलिए कोई दिक्कत की बात नहीं, अपन लोग स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, चलो आ जाओ जी, आ जाओ जी, सवाल करते हुए चलेंगे बेटा, खूब सारे क्वेश्चन करते हुए चलेंगे, खूब सारे बेटा क्वेश्चन करते हुए चलेंगे। चलिए आ जाओ, पहला सवाल बेटा आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, करना जरा, ट्राई करना जरा, ट्राई करिए जरा। चलिए बताइए आंसर बताइए बेटा। 120 नंबर नहीं, एक बच्चा बोल रहा था 120 स्कोर कर सकता हूं मैं इस सीरीज से, 120 नहीं भैया 160 भी कर दोगे, लेकिन उसे शिद्दत के साथ फॉलो करना पड़ेगा, उसे शिद्दत के साथ आप लोगों को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो फटाफट से आओ, चलो चलिए बेटा, चलिए बेटा, पहला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा। कैसे करोगे बेटा इस तरीके के सवाल, कैसे करोगे? यहाँ पे देखो, सबसे पहले देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है आपको, N by ten fifty M L H two S O four, N by three thirty M L H N O three, N by two ten M L H C L. हमेशा ध्यान रखना, हमेशा ध्यान रखना, जब भी बेटा आपको नॉर्मेलिटी दे रखी हो, जब भी बेटा आपको नॉर्मेलिटी दे रखी हो, और देखो क्या सारे के सारे एसिड हैं, एच टू एस ओ फोर भी क्या है बेटा आपका एसिड है, एच एन ओ थ्री भी क्या है बेटा एसिड है, एच सी एल भी क्या है बेटा एसिड है। जब भी आपके एसिड हो, एसिड मतलब सेम तरीके का एलिमेंट है, एसिड और बेस नहीं है, सारे के सारे एसिड है, तो बेटा क्या फॉर्मूला लगाओगे, आपका जो रिजल्टेंट नॉर्मेलिटी है उसका फॉर्मूला आएगा N one V one plus N two V two plus N three V three upon total volume, upon total volume. Denominator में क्या लोगे बेटा, टोटल वॉल्यूम लोगे। अब यहां पे देखो बेटा, यहां पे देखो बेटा, जो आपका यहाँ पे देखिए जब आपका नॉर्मेलिटी है, यहाँ पे देखो क्या है, वन बाय टेन है और क्या है बेटा फिफ्टी एम एल, तो यहाँ पे देखो one by ten into fifty, ठीक है, प्लस यहाँ पे देखो बेटा क्या है एन बाई थ्री और यहाँ पे क्या है बेटा थर्टी, तो यहाँ पे लो बेटा one by three into thirty plus यहाँ पे देखो क्या है बेटा one by two into ten, तो यहाँ पे लो बेटा one by two into ten divided by total volume. सवाल अगर पढ़ोगे तो क्या बोल रहा है, solution is made to one litre, एक लीटर सोल्यूशन ले लिया, एक लीटर सोल्यूशन का मतलब कितने एमएल हो गया बेटा आपका, हजार एमएल हो गया। सॉल्व करो, सॉल्व करो, ये काटा इसको, ये काटा, ये काटा बेटा दस से, ये काटा बेटा पांच से, तो देखो बेटा पांच दस पंद्रह, पंद्रह और पांच बीस, तो ये आंसर क्या आ रहा है बेटा आपका बीस अपॉन हजार, बीस अपॉन हजार। सॉल्व करोगे तो ये कितना आ रहा है बेटा जीरो पॉइंट जीरो टू, या फिर या फिर one by one by fifty, काटा पीटी करो बेटा तो ये कितना आ रहा है बेटा वन बाय फिफ्टी, कितना आ गया बेटा वन बाय फिफ्टी। तो आंसर क्या है बेटा सी ऑप्शन। हाँ या ना, हाँ या ना? क्या ये हम सवाल कर लेंगे यस और नो? क्या हम ये सवाल कर लेंगे यस और नो? क्या हम ये सवाल कर लेंगे यस और नो? मुझे बताइए, मुझे बताइए। नॉर्मेलिटी हो तो बेटा ये हो। अच्छा एक बात सुनिएगा ध्यान से, एक बात सुनिएगा ध्यान से। अब देखो यहाँ पे मैं आप लोगों को थ्योरी भी कैसे कवर करते हुए चल रहा हूं। अगर सपोज करो आपके एसिड प्लस एसिड है, सुनना ध्यान से, दोनों के दोनों आप लोगों के सेम तरीके के एलिमेंट है, ठीक है, या फिर सपोज करो बेस प्लस बेस है, तो ऐसे केस में आप लोग क्या करते हो, N one V one plus N two V two upon V one plus V two, इस तरीके से करते हो। हाँ जी सर। तो बीच में साइन क्या आता है बेटा, पॉजिटिव साइन आता है। लेकिन बेटा अगर एक एसिड है, हाँ जी सर, और एक बेस है, तो क्या अब इन दोनों में रिएक्शन होगी? एक एसिड आ गया एक बेस आ गया, क्या इन दोनों में रिएक्शन होगी? हाँ जी, इन दोनों में रिएक्शन होगी, तो बीच में क्या आएगा बेटा, सब्ट्रैक्शन आएगा। बीच में क्या आएगा बेटा, सब्ट्रैक्शन आएगा। N one N one V one minus N two V two upon V one plus V two. V one plus V two क्या हो गया बेटा, total volume. V one plus V two क्या हो गया बेटा, टोटल वॉल्यूम। तो सब्ट्रैक्शन कब होगा, जब दोनों की दोनों चीजें क्या कर रही होंगी, रिएक्ट कर रही होंगी। यहाँ पे जो एसिड और बेस है ये आपस में क्या कर रहा है बेटा, रिएक्ट कर रहा है, ठीक है जी। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, ये चीज ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट सवाल पे चलें, नेक्स्ट सवाल पे चलें, नेक्स्ट सवाल पे चलें, नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। चलो अब ये बताओ बेटा, अब यहाँ पे देखो ये बताओ, अब देखना ये है आप लोगों का वेंट ऑफ फैक्टर से। हमेशा ध्यान रखना बेटा, जो आप लोगों की कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज है वो मिक्स होके आएंगी, किसके साथ, वेंट ऑफ फैक्टर के साथ मिक्स होके। अकेला इंडिविजुअली वेंट ऑफ फैक्टर का सवाल नहीं आता है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज और वेंट ऑफ फैक्टर को मिक्स करके आप लोगों को पूछा जाता है। जैसे यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहा है osmotic pressure of equimolar solution of BaCl2, NaCl and sucrose. अब यहाँ पे देखिए बेटा कैसे करोगे, ऑस्मोटिक प्रेशर का क्या फॉर्मूला है, ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला होता है pi equals to I into C R T.
अब देखो टेम्परेचर के बारे में कुछ भी नहीं बोला है तो टेम्परेचर हम लोग कांस्टेंट मानेंगे। आर बेटा वैसे ही कांस्टेंट हो रहा है। यहाँ पे क्या बोल रहा है, इक्वी मोलर, तो मतलब सी भी क्या है बेटा, कांस्टेंट है। तो इसका मतलब क्या, वेरिएबल कौन है, सिर्फ और सिर्फ आई। तो क्या यहाँ पे मैं बोल सकता हूं कि जो ऑस्मोटिक प्रेशर है that is directly proportional to I? क्या मैं बोल सकता हूं osmotic pressure is directly proportional to I? बिल्कुल सही है। अब मेरी बात सुन ध्यान से, अब मेरी बात सुन, थ्योरी करवाते हुए चल रहे हैं बेटा साथ साथ में। यहाँ पे देखो जैसे सबसे पहले क्या है आपका BaCl2, ये कैसे टूटेगा बेटा, barium plus two plus two C L minus, तो एक बेरियम हो गया, दो आपके Cl माइनस हो गए, तो टोटल आयंस कितने हो गए, तीन। तो आई की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, तीन आ गई। नेक्स्ट कौन है बेटा आपका, NaCl, तो कैसे टूटेगा बेटा, Na plus plus Cl minus, तो एक Cl माइनस एक Na प्लस, आई की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, टू आ गई, समझे। एंड बेटा जो नॉन इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, अब यहाँ पे समझो इस चीज को, जो नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट कौन है, जो टूटते नहीं है बेटा, जो बिखरते नहीं है बेटा, है ना। नॉन इलेक्ट्रोलाइट के कौन कौन से एग्जाम्पल, मैंने आपको बोला है तीन एग्जाम्पल याद करो, कौन कौन से, यूरिया करो और सुक्रोज करो और बेटा ग्लूकोज करो, ये टूटता नहीं है, तो यहाँ पे आई कितना रहता है बेटा, वन के बराबर। आई कितना रहता है बेटा, वन के बराबर, ठीक है। तो सबसे ज्यादा आई किसका हो गया बेटा, BaCl2 का, तो ऑस्मोटिक प्रेशर भी सबसे ज्यादा किसका, BaCl2 का, then NaCl, then सुक्रोज, ठीक है जी। ये बात याद रहेगी, ये बात याद रहेगी कि यूरिया, सुक्रोज और ग्लूकोज, इसका आई क्या रहता है, वन रहता है। आई वन का मतलब क्या है, कौन बताएगा बेटा चैट सेक्शन में आई वन का मतलब? आई वन का मतलब क्या है कि ना ही वो डिसोसिएट करते हैं, नॉर नॉर डिसोसिएट्स, है ना, मतलब no dissociation no association, dissociation भी नहीं होता है और एसोसिएशन भी नहीं होता है, डिसोसिएशन भी नहीं होता है, एसोसिएशन भी नहीं होता है। आगे चलते हैं बेटा, है ना। हाँ जी बेटा, डी फॉर देवनानी, है ना। चलिए चलिए बेटा ये देखो, अब ये बताओ, अब देखो इस तरीके के आप लोगों से स्टेटमेंट बेस्ड सवाल भी आते हैं। अब है ये बेटा Physical Chemistry, Physical Chemistry में जरूरी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ आपसे न्यूमेरिकली पूछे, आप लोगों से बेटा ऐसे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं। अब यहां से बेटा हम लोग क्या सीख रहे हैं, यहां से हम लोग फॉर्मूले की एप्लीकेशन नहीं सीख रहे, यहां से हम लोग क्या सीख रहे हैं, जो भी आप लोगों के इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं, जो भी आप लोगों के नोटवा होते हैं, वहां से बेटा कैसे सवाल पूछे जा रहे हैं। बताओ जी आंसर क्या है बेटा, बताओ जी आंसर क्या है बेटा, बताओ जी आंसर क्या है। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, for a dilute solution Raoult's law states that. अब सुनो ध्यान से, अब सुनो ध्यान से, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, ढंग से पढ़ो। क्या बोल रहा है बेटा, एक एक करके पढ़ेंगे। क्या बोल रहा है बेटा, lowering of vapour pressure is equal to mole fraction of solute, गलत है।
बच्चा यहीं पर ही कंफ्यूज हो जाता है। लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर नहीं होता, relative lowering of vapour pressure होता है। हमेशा ध्यान रखना, आर एल वी पी क्या होता है? डेल्टा पी बाय पी किसके बराबर होता है? एक्स बी। एक्स बी क्या है? Mole fraction of solute. तो relative lowering of vapour pressure is equals to mole fraction of solute. Lowering of vapour pressure नहीं, relative lowering of vapour pressure. तो यहां पे देखो बेटा सेकंड स्टेटमेंट देखो, relative lowering of vapour pressure is equal to mole fraction of solute. सत्य वचन, यही है आपका आंसर, यही है आपका आंसर। हाँ, रिलेटिव होना चाहिए। एक बात ध्यान से सुनना बेटा, एक बात ध्यान से सुनना। यहां देख बेटा, एक जबरदस्त चीज बताता हूं। दो टर्म होते हैं, कौन कौन से होते हैं? एक होती है बेटा लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर, इसको हम लोग क्या लिखते हैं? इसको हम लोग लिखते हैं P naught A minus P A, है ना। अब now lowering of vapour pressure, this is not a colligative property, this is not a colligative property. ये बेटा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं होती है। लेकिन इधर ही अगर रिलेटिव वर्ड आ जाता है, क्या आ जाता है बेटा? Relative lowering of vapour pressure, relative lowering of vapour pressure, तो वो क्या होता है बेटा? P naught A minus P A upon P naught A. Relative हो गया बेटा, डिवाइड कर दिया अपन ने पी नॉट ए से, जो कि किसके बराबर होता है बेटा? एक्स बी के बराबर। Now this is a colligative property, now this is a colligative property. समझे समझे समझे? ये चीज ध्यान, ये चीज ध्यान में रखिएगा बेटा, ये चीज ध्यान में रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बेटा नेक्स्ट सवाल पे। बताओ, चलो ये बताओ, ये बताओ, a solution of acetone in ethanol. Now very very important, very very important. जो भी बेटा आप लोगों के एग्जाम्पल्स हैं, कौन कौन से एग्जाम्पल्स हैं बेटा? एक आपका आइडियल सोल्यूशन का एग्जाम्पल होता है, ठीक है, एक आपका पॉजिटिव डेविएशन का होता है। ये सारे एग्जाम्पल बेटा मैं आप लोगों को इस क्लास के बाद मैं टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगा, शॉर्ट नोट्स में मेरे सारे मेंशन्ड है, ठीक है, शॉर्ट नोट्स में सारे मेंशन्ड है, टेलीग्राम चैनल पर भेजूंगा। ये जितने भी एग्जाम्पल हैं पॉजिटिव के, पॉजिटिव के, नेगेटिव के और आइडियल के, ये एग्जाम्पल बेटा याद करके जाना। neet 2024 में यहां से सवाल रखा हुआ है बेटा, neet 2024 में यहां से सवाल रखा हुआ है, ठीक है, तो ये ध्यान रख के जाइएगा, ठीक है। तो जो एसीटोन है इन इथेनॉल क्या दिखाता है बेटा? पॉजिटिव डेविएशन दिखाता है। क्या दिखाता है बेटा? पॉजिटिव डेविएशन दिखाता है। इनके जो एग्जाम्पल्स हैं, इनके जो एग्जाम्पल्स हैं याद रख लेना। मैं जो शॉर्ट नोट्स भेजूंगा आप लोगों को, शॉर्ट नोट्स में बेटा आप लोगों के सारे एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, वहां से आप लोग इसको याद करके जाइएगा, ठीक है। पेपर लीक बेटा, जो पढ़ाया वही आया है ना, जो पढ़ाया बेटा वही आया, ठीक है। चलो आ जाओ, यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ। अब देखो, अब जरा करना है इसे, अब जरा करना है इसे, यहाँ करो, यहाँ पे देखो बेटा, हाँ ऐसे थोड़ी ना बेटा, चलो ऐसे करो, इसे करिए, which one of the following salts will have the same value of van't Hoff factor? Van't Hoff factor बेटा सेम किसमें है? Van't Hoff factor same किसमें? इस जैसा, इस जैसा, इस जैसा। कैसे करोगे, कैसे करोगे? इसको तोड़ो, इसको तोड़ो भैया। हाँ, जब इसको तोड़ोगे तो कैसे टूटेगा? जूम करें बेटा, जूम। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है ये, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है बेटा ये। कैसे टूटेगा? क्या आपको चार के प्लस दिख रहे हैं? हाँ जी, तो यहाँ पे चार बेटा के प्लस हो गया, हाँ जी सर। और एक क्या है? कॉम्प्लेक्स है, एक कॉम्प्लेक्स है, तो ये आ गया बेटा आपका F E C N six four minus, ठीक है। तो कितने आयन आ गए? चार के प्लस और एक ये, तो आयन कितने? पांच। तो आई की वैल्यू कितनी बेटा? पांच। अब देख लो बेटा आई की वैल्यू पांच कहां आ रही है, आई की वैल्यू पांच कहां आ रही है? सत्य वचन बेटा, पहला वाला तोड़ो, पहला वाला तोड़ो। जैसे ही पहला वाला तोड़ोगे तो यहाँ पे देखो कितने एल्यूमिनियम है, क्या दो एल्यूमिनियम है? हाँ, तो यहाँ पे आ गया बेटा आपका two A L plus three, बिल्कुल सही है। कितने सल्फेट हैं? तीन, तो तीन बेटा S O four two minus, तो यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, तो आई की वैल्यू कितनी बेटा? पांच। आई की वैल्यू पांच, पहला ऑप्शन सही है। बाकी सारे देख लेना। यहाँ पे देखो ये Na plus और Cl minus, यहाँ पे आई कितना आएगा बेटा? टू। यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पे कितना आएगा आई, जरा बताओ चार्ट सेक्शन में, चार्ट सेक्शन में यहाँ पे बताइए, यहाँ पे आई कितना आएगा? यहाँ पे aluminium plus three plus three nitrate, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे एक, मतलब ये एक और ये तीन, तो आई की वैल्यू कितनी हो गई बेटा? यहाँ पे हो गई चार। और यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पे कितना आएगा बेटा? यहाँ पे दो सोडियम और एक सल्फेट, तो आई की वैल्यू कितनी बेटा? यहाँ पे तीन। तो उत्तर बेटा पहला ऑप्शन। आगे बढ़े, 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 आगे बढ़ते हैं। चलो बेटा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज, यहाँ पे सुनिए बेटा, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज किस पे डिपेंड करती है? कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज किस पे डिपेंड करती है? कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज सिर्फ और सिर्फ एक चीज पे डिपेंड करती है बेटा, गिनती। किस पे बेटा? गिनती। इन कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी को और क्या बोला जाता है? इस कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी को क्या बोला जाता है? डेमोक्रेटिक। क्या बोला जाता है बेटा? डेमोक्रेटिक प्रॉपर्टीज भी बोला जाता है, डेमोक्रेटिक प्रॉपर्टीज भी बोला जाता है। किस पे डिपेंड करता है? केवल नंबर पे, केवल नंबर पे, ठीक है। तो देखो number of particles present in solution, C option, केवल नंबर पे, नेचर वेचर पे कुछ नहीं, मोल्स वोल्स पे कुछ नहीं। और देखो यहाँ पे देखो डी ऑप्शन में गड़बड़ है, number of moles of solvent only, नहीं नहीं नहीं, ठीक है, नो नो, <laughs> ठीक है, पार्टिकल्स पे डिपेंड करता है, दोनों पे डिपेंड करता है, ठीक है। और नेचर तो वैसे ही फर्जी बात है, नेचर तो वैसे ही फर्जी बात है। यस यस ये ठीक है, समझ गए क्या कौन सी एक्टिंग कर रहा हूं मैं? देखा है वो मीम, देखा है? नो नो करो करो, अब ये करो। An ideal solution is formed when its compound. Ideal solution में बेटा क्या होता है? आइडियल सोल्यूशन में बेटा डेल्टा वी मिक्सिंग क्या होती है बेटा? जीरो। डेल्टा एच मिक्सिंग क्या होती है बेटा? जीरो। एंट्रोपी हमेशा बढ़ेगी और गिब्स फ्री एनर्जी हमेशा डिक्रीज होएगी, हमेशा डिक्रीज होएगी। ये चीजें होती है बेटा आइडियल में। अब देखो क्या बोल रहा है, अब देखो क्या बोल रहा है, have no volume change on mixing, सत्यवचन। Have no enthalpy change on mixing, सत्यवचन। Have both the above properties, बिल्कुल सही बात है, तो सी ऑप्शन हो गया बेटा, दोनों ही चीजें होती हैं। देखो ये ध्यान रखना, ये ध्यान रखना, ये ध्यान रखना। और ये चीज मैंने बताई थी, जो ये लिखा है, क्या ये ऑलवेज वाला केस होता है? मुझे बताइए, क्या ये ऑलवेज वाला केस होता है? क्या ये ऑलवेज वाला केस होता था? मतलब बेटा नेगेटिव डेविएशन हो, पॉजिटिव डेविएशन हो, आइडियल सोल्यूशन हो, नॉन आइडियल सोल्यूशन हो, कोई सा भी हो, एंट्रोपी हमेशा बढ़ेगी एंड गिब्स फ्री एनर्जी हमेशा डिक्रीज होएगी। मतलब नेगेटिव है, गिब्स फ्री एनर्जी नेगेटिव है, और अगर गिब्स फ्री एनर्जी नेगेटिव है तो बेटा प्रोसेस क्या होगा? गिब्स फ्री एनर्जी नेगेटिव है तो बेटा प्रोसेस क्या होगा? स्पॉन्टेनियस होगा। तो बेटा प्रोसेस क्या होगा? स्पॉन्टेनियस होगा। आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलो ये करो। अब इसी बात पे ये करो। अब ये बेटा बहुत ही इजी सवाल है, वैसे तो मेरा मन नहीं था ये लाने का, लेकिन बेटा कॉन्फिडेंस भी आप लोगों का बढ़ाना पड़ता है मेरे को, है ना। ठीक है, चलो ये करो, बहुत ही इजी सवाल। क्या बोल रहा है? 5.85 ग्राम है NaCl का एंड 1 kg ऑफ वाटर। ठीक है, सबसे पहली बात तो मोल्स निकाल दो बेटा NaCl के, NaCl के मोल्स निकाल दो। गिवन मास 5.85, मोलर मास 58.5। NaCl का मोलर मास कितना होता है बेटा? 58.5। कैसे निकालोगे बेटा NaCl का? NaCl का मोलर मास कैसे निकालोगे? सोडियम 23, क्लोरीन 35.5, कितना हो गया बेटा? 58.5। तो मोल्स कितने आ गए बेटा? 0.1। मोल्स कितने आ गए? 0.1। अब कुछ नहीं, जरा मोलालिटी निकालो बेटा, moles upon weight of solvent. Weight of solvent in KG कितना दे रखा है? एक दे रखा है, तो कितना आ गया? 0.1 आ गई मोलालिटी। तो आंसर बेटा बी ऑप्शन, आंसर बेटा बी ऑप्शन। आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा। क्या जनता आगे बढ़ना चाहती है? क्या जनता आगे बढ़ना चाहती है? बिल्कुल जनता आगे बढ़ना चाहती है। ठीक है, अब यहां पे ये देखो, चलो आराम से पढ़ो, आराम से करो, इजी है सवाल, सवाल इजी है, बस आपको क्या कर रहा है, शब्दों में फंसाने की कोशिश कर रहा है। अंग्रेजी, अंग्रेजी में बेटा आपको फंसाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अपन फंसेंगे नहीं। आजा कर कर।
यहां पे देखो बेटा क्या बोल रहा है, A solution is obtained by dissolving 12 gram of urea, ठीक है, molar mass 60 in 1 litre of water. तो यहाँ पे देखो दो केसेस है, यहाँ पे देखो दो केसेस है, एक है बेटा यूरिया का, ठीक है सर, क्या है 12 ग्राम यूरिया का है और 1 लीटर पानी है, बिल्कुल सही है। लिखते हुए चलेंगे ना तो एकदम क्लियर हो जाओगे। आगे क्या बोल रहा है, Another, another solution is obtained by dissolving 68.4 gram of cane sugar. Molar mass भी दे रखा है आपको, सुक्रोज, केन शुगर मतलब सुक्रोज। नेक्स्ट किसका है बेटा, सुक्रोज का केस, ठीक है, क्या बोल रहा है, 68.4 ग्राम है इन 1 लीटर ऑफ वाटर। तो मेरे भाई सबसे पहली बात तो ये देख, क्या ये चीज कॉमन दिख रही है, एक लीटर वाटर, एक लीटर वाटर, क्या ये चीज कॉमन दिख रही है या नहीं दिख रही है? यहाँ पे भी 1 लीटर पानी, यहाँ पे भी 1 लीटर पानी, बिल्कुल सही। अब बोल रहा है the lowering of vapour pressure in the first solution, मतलब दोनों को कंपेयर करना है। कुछ नहीं, 12 ग्राम यूरिया है, तो क्या यहां से मैं मोल्स निकाल सकता हूं, क्या यहां से मैं मोल्स निकाल सकता हूं यूरिया के? कैसे, given mass upon molar mass, कितना हो गया 1/5, कितना हो गया 1/5, मोल्स कितने आ गए 1/5। अब यहां पे देखो बेटा सुक्रोज है बेटा 68.4 ग्राम है, तो क्या यहां से मैं मोल्स निकाल सकता हूं, given mass upon molar mass 342, moles कितने आएंगे 1/5। हाँ जी, अब यहां देख, अगर मोल भी सेम आ गए, यूरिया क्या है सल्यूट है, सुक्रोज क्या है सल्यूट है, सॉल्वेंट भी आपका बराबर है, तो क्या मैं बोल सकता हूं मोल्स अगर सेम आ गए तो जो लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर है वो भी क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो same as that of second solution. बोल हाँ या ना, क्या सेम दिख रहा है, क्या सेम दिख रहा है, क्या सेम दिख रहा है, मुझे बताओ क्या सेम दिख रहा है? मोल्स सेम आ गए ना बेटा, 1/5 1/5, और यहां पे देखो ये भी सेम है, पानी भी बेटा 1 लीटर 1 लीटर है। या तो अगर पानी अलग अलग करता तो हम लोग दूसरा दिमाग लगाते, तो हम लोग बेटा और सोचते, लेकिन यहाँ पे पानी भी भाई साहब क्या कर रहे हैं, सेम कर रहे हैं, तो इसलिए, और यहाँ पे मोल्स भी क्या आ गए, सेम आ गए, तो आपका relative lowering of vapour pressure भी क्या रहेगा, सेम रहेगा। ठीक है जी, आगे बढ़े नेक्स्ट सवाल। अब ये देखो इस तरीके का सवाल पूछा गया है बहुत ही रिसेंटली, मेरे हिसाब से शायद 2022 के पीवाईक्यू में आया था ये, ये मेरे हिसाब से शायद 2022 के पीवाईक्यू में आया था। अब इसको समझिएगा बेटा, है ना, अब इसको समझिएगा कैसे करोगे, जरा करना एक बार ट्राई करो जा, मैं बताता हूं आपको, ट्राई करो। How many grams of concentrated HNO3, है ना, nitric, nitric acid solution should be used to prepare 250 ml of 2 molar HNO3, ठीक है। तो आपको भाई साहब ने अपनी इच्छा बता दी है कि 2 मोलर बनाना है और 250 ml होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे ये बताओ, क्या मैं ये लिख सकता हूं? सुनना ध्यान से। अब इस तरीके का सवाल आया है, इस तरीके का सवाल आया है, अब दिमाग चलाना, दिमाग क्या बोल रहा है देखो। क्या मोलैरिटी को आप लोग ये लिखते हो मोल्स अपॉन वॉल्यूम? बिल्कुल सही है। और अगर वॉल्यूम एमएल में लेनी है, वॉल्यूम एमएल में लेनी है तो क्या करो, हजार से मल्टीप्लाई कर दो, हजार से मल्टीप्लाई कर दो। ऐसे मोलैरिटी को ये लिखते हो या नहीं लिखते हो? हाँ जी सर ये लिखते हैं। कितनी मोलैरिटी दे रखी है? दो, equals to moles upon volume है बेटा ढाई सौ इंटू हजार। तो यहां से मुझे बताओ मोल्स कितने आ रहे हैं? मोल्स आ रहे हैं हाफ। मोल्स हाफ आ रहे हैं या नहीं आ रहे, मेरे को इतना बताओ पहले, सबसे पहले बता, हाँ या ना बोल। मैं लेके चल रहा हूं आपको, सारे सवाल आपको करने की जरूरत नहीं है, मेरे से सीखो बेटा। अगर सेशन देख रहे हो तो सीख के जाने चाहिए कुछ। सबसे पहले बताओ ये बात सही है या नहीं है, क्या मोल्स हाफ आए हैं या नहीं आए? सर मोल्स हाफ आ गए, ठीक है। अब अगर मोल्स हाफ आ गए तो क्या यहां से आप वेट HNO3 का निकाल सकते हो? कैसे? Moles into molar mass. Moles है बेटा हाफ और मोलर मास बेटा HNO3 का, HNO3 का मोलर मास निकाल दो बेटा, HNO3 का मोलर मास निकाल दो। हाइड्रोजन बेटा एक, ये बेटा 14 और तीन इंटू सोलह, ये कितना 48, तो कितना आएगा मोलर मास? मोलर मास कितना आएगा 63। कितना आ रहा है बेटा? 63 मोलर मास आ रहा है, ठीक है। तो इसको 63 से मल्टीप्लाई कर दो, 63 से मल्टीप्लाई कर दिया तो यहाँ पे ये कितना आ गया, ये आ गया बेटा आपका 31.5। कितना आ गया बेटा? 31.5 ग्राम आ गया। आया या नहीं आया पहले तो ये बताओ, क्या 31.5 ग्राम आया या नहीं आया? ये वेट HNO3 का 31.5 ग्राम आया? हाँ आया। अब सर ये तो सवाल में ही नहीं है, ये तो सर आपका ऑप्शन में ही नहीं है, अब ये तो ऑप्शन में ही नहीं है। अब क्या आ गई, क्या गड़बड़ आई है? ये जो मास आया है दिस इज 100% प्योरिटी वाला, ये तो 100% प्योर की बात हो रही है, 100% प्योर की बात हो रही है। लेकिन अब सवाल में ट्विस्ट दिया है, क्या बोल रहा है? This concentrated acid is 70% HNO3। अब खेल सुन, अब खेल सुन। अब देखो आपको मास कितना चाहिए, आपको जितना मास चाहिए वो आपने निकाल लिया। कितना मास चाहिए? 31.5 टोटल इफेक्टिव मास मेरे को इतना चाहिए, लेकिन मैं जितना भी मास लूंगा उसका 70% ही काम का है। हाँ या ना बोल, हाँ या ना बोल। देख बोल रहा है कॉन्सेंट्रेटेड एसिड इज 70% HNO3। इसका मतलब क्या है, मैं अगर 10 घंटे पढ़ता हूं या फिर अगर सपोज करो मेरे पास 100 ग्राम है, या फिर मेरे पास सपोज करो 100 ग्राम है, तो उसमें से काम का कितना है? काम का है बेटा आप लोगों का 70 ग्राम ही, काम का है आपका 70 ग्राम है, तभी बेटा 70% है। तो इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये कि आप लोग 70% X का शुड बी व्हाट 31.5 ग्राम, क्योंकि अल्टीमेटली हमें 31.5 चाहिए, अल्टीमेटली हमें 31.5 चाहिए। तो 70% किसका लूं कि 31.5 आ जाए? तो आप लोगों को क्या करना है, 70 अपॉन 100 इंटू एक्स इज 31.5। तो यहाँ पे एक्स कितना आ रहा है, 31.5 इंटू 100 अपॉन 70। समझे या नहीं समझे भाई? भाई मेरे भाई यहाँ पे सुन, यहाँ पे सुन, ये है इफेक्टिव मास, मतलब मेरे को 31.5 ग्राम तो चाहिए ही चाहिए, मेरे को 31.5 ग्राम तो चाहिए ही चाहिए। तो 70% मैं किसका लूं कि 31.5 आ जाए? तो ये एक्स ही तो पूछा है आपसे, ये एक्स ही तो पूछा है। जब इसको सॉल्व करोगे तो बिल्कुल सत्य वचन कितना आएगा, 45 आएगा, 45 ग्राम आएगा। इसको सॉल्व करोगे तो बेटा एक्स कितना आएगा आपके पास, एक्स आएगा आपके पास 45 ग्राम। समझ में आया है? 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 एक बार मेरे को थम्स अप दे दीजिए चैट सेक्शन में कि हाँ जी सर समझ में आ चुका है। ठीक है, मैं एक बार और रिपीट कर रहा हूँ, आ जाओ बेटा यहाँ पे देखो बेटा, एक बार और रिपीट कर रहा हूँ, एक बार और रिपीट कर रहा हूँ, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, एक बार और रिपीट कर रहा हूँ। आपको वॉल्यूम दे दी थी, हाँ, आपको मोलैरिटी दे दी थी, हाँ, तो मैंने क्या निकाल दिया, मोल्स निकाल दिए। ठीक है, ठीक है सर, मोल्स निकाल दिए। अब मोल्स निकालने के बाद मैंने मास निकाल दिए, यहां तक तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, यहां तक तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। This is your effective mass, मतलब इतना मास मुझे चाहिए। लेकिन सवाल में ये बोल रहा है कि आपकी, आपका जो एच एन ओ थ्री है वो 70% प्योर ही है, आपका जो एच एन ओ थ्री है वो 70% ही प्योर है। इसका मतलब क्या, आप जितना भी मास लेके आओगे उसका 70% ही काम का है, और काम का मास कितना है, इफेक्टिव मास कितना है, 31.5। तो आप जितना भी मास लेके आ रहे हो उसका 70% निकालो तो वो इफेक्टिव मास आना चाहिए। जब मैंने निकाला इसका 70% तो यहाँ क्या आ गया, 45 ग्राम। ठीक है, अब चाहो तो एक और बार ऐसे देख लेना, जब पीडीएफ मिलेगी तो एक और बार खुद से इसे ट्राई कर लेना। ठीक है, ये पीवाईक्यू है, बहुत रिसेंटली पूछा गया है। आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल। अब ये देखो बेटा, अब ये देखो बेटा, ये मैंने आपको ट्रिक बता रखी है, ये मैंने आपको ट्रिक बता रखी है। क्या ट्रिक बता रखी है वापस से बताऊंगा, ट्रिक बता रखी है मैंने आप लोगों को। P A, P B are the vapor pressure of pure liquid, A and B, X A represent mole fraction of A, total pressure of the solution will be X A के टर्म्स में। देखो तीन, तीन टर्म लिखवाए थे, एक तो ये लिखवाया था P total is, एक तो ये है जो इजी सा है, P total is P naught A X A plus P naught B X B, एक ये था, हाँ जी, एक तो ये था बेटा, बिल्कुल सही है। दो और तरीके लिखवाए थे, कैसे लिखवाए थे, P टोटल इज, अब याद करो मेरे सामने, डैश प्लस ब्रैकेट चालू ब्रैकेट बंद X A और P total is dash plus bracket चालू ब्रैकेट बंद एक्स बी। ये लिखवाया था या नहीं लिखवाया था? लिखवाया था, लिखवाया था। अब कैसे याद करवाया था? यहाँ पे देखो कौन है, एक्स ए है, तो यहाँ पे कौन आएगा बेटा? पी नॉट बी। उल्टे से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे कौन है बेटा? एक्स ए, तो यहाँ पे कौन आएगा बेटा? पी नॉट बी। अब कौन आया बेटा? बी, तो अब कौन आएगा? ए, तो यहाँ पे आएगा पी नॉट ए। फिर ऑल्टरनेट चलेंगे, फिर आएगा पी नॉट बी। वापस देखो इसे, ये क्या है? एक्स बी, तो स्टार्ट किससे करोगे? ए से, अपोजिट चलना है बेटा, पी नॉट ए आ गया। अब यहां पे क्या आया? ए, तो नेक्स्ट टर्म किसका आएगा? बी का, पी नॉट बी। क्या लिखा? बी, तो नेक्स्ट टर्म किसका आएगा? ए का। समझे? समझे? तो यहां पे देखो उत्तर क्या बन रहा है, यहां पे देखो आपका उत्तर क्या आ रहा है, उत्तर क्या आ रहा है, उत्तर क्या आ रहा है, कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, कौन सा ऑप्शन दिख रहा है? बिल्कुल सत्यवचन, कौन सा ऑप्शन दिख रहा है बेटा? डी ऑप्शन दिख रहा है। कौन सा ऑप्शन दिख रहा है बेटा? डी ऑप्शन दिख रहा है। सही है, आगे बढ़े, आगे बढ़े, बताइए याद रहेगा ये ये ट्रिक बेटा याद रहेगी या नहीं रहेगी? ये ट्रिक बेटा याद रखना, this is your second, this is your third, ये ट्रिक बेटा याद रखिएगा। आगे बढ़ लें, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। चलो ये बताओ, अब एनसीईआरटी मैं आपको बोलता हूं बेटा, एक एक चीज बेटा आप लोगों को एनसीईआरटी की मिलेगी। अब ये जो लाइन है ये प्रॉपर आपके एनसीईआरटी में दी हुई है, प्रॉपर आपके एनसीईआरटी में दे रखी है। क्या रखा है? Which of the following colligative property can provide molar mass of proteins with greatest precision? सबसे बढ़िया कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी मोलर मास को फाइंड करने की कौन सी है बेटा? ऑस्मोटिक प्रेशर। कौन सी है? ऑस्मोटिक प्रेशर। मैं नहीं बोल रहा हूं, एनसीईआरटी बोलती है, मैं नहीं बोल रहा बेटा, एनसीईआरटी बोलती है। ठीक है, ठीक है, आगे बढ़े, आगे बढ़े। Which is not a colligative property, तो मैंने अभी बताया आपको, ये तो मैंने आपको अभी बताया बेटा। Which is not a colligative property, सभी बेटा हंड्रेड परसेंट जनता का सही होना चाहिए, ये बेटा हंड्रेड परसेंट जनता का सही होना चाहिए। कौन सी बेटा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है? कौन सी नहीं है बेटा? Lowering of vapour pressure. Relative lowering है लेकिन लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर नहीं है, लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर नहीं है। ठीक है जी, ठीक है जी, चलो हाँ, अरे दो आंसर हो गए बेटा, दो आंसर हो गए। फ्रीजिंग पॉइंट ये भी आपका आंसर है, अरे हाँ यार ये भी गड़बड़ है, दो आंसर हो गए बेटा, दो आंसर हो गए। फ्रीजिंग पॉइंट थोड़ी ना होती है colligative property, depression and freezing point हो गया। तो बेटा इसके दोनों आंसर हो गए, ए और बी दोनों आंसर है, ए और बी दोनों आंसर। बेटा बोनस, अरे बोनस सर, बोनस सर, ये तो बोनस हो गया सर, हैं फ्री के नंबर मिल गए सर हमें, हैं हाँ, अरे वाह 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 वाह, अरे वाह बेटा होशियार। चलो ये करो, अब इस तरीके के भी आप लोगों के पीवाईक्यू आए हैं, हालांकि ये बहुत ही इजी सवाल है, बहुत ही इजी सवाल है ये, करो।
बोनस है बेटा, बोनस है, बोनस है बेटा, वो पिछला वाला बोनस है। अच्छा अरे ऐश करो यार। बोल रहे consider A and B are two components of a liquid mixture, their corresponding vapor pressure are respectively 450 and 700. All right, so there's a value P naught A is 450, then P naught B is what 700, and total pressure is 600. PT is what 600. All right, all right. अब देखो क्या बोल रहा है, अब बोल रहा है corresponding composition liquid phase. Liquid phase मतलब आपसे पता है क्या पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है एक्स ए क्या है एंड बेटा एक्स बी क्या है। कैसे निकालोगे? अभी अभी तो बताया मेरे भाई, ये देख P total equals to dash plus bracket चालू ब्रैकेट बंद एक्स ए। एक्स ए निकाल देते हैं पहले। अब कैसे लिखोगे सीखो, तीसरी बार बता रहा हूं। ए लिखा है, हाँ, तो स्टार्ट किससे करोगे? बी से। तो यहां पे लिखो पी नॉट बी। अब यहां पे क्या है? बी है, तो क्या लिखोगे बेटा? P naught A minus P naught B. अब अब तो कुछ नहीं, वैल्यू डालो। पी टी कितना है बेटा? 600। पी नॉट बी कितना है बेटा? 700। देखो पी नॉट बी कितना है बेटा? 700। तो यहां पे लो बेटा 700 प्लस, अब यहां पे देखो बेटा पी नॉट ए कितना है? 450। तो यहां पे लिखो 450 माइनस 700 इंटू एक्स ए। सही है, तो इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करो, ये कितना आ रहा है बेटा? ये कितना आ रहा है? 600 इक्वल्स टू 700 प्लस ये कितना हो गया बेटा? ये हो गया बेटा माइनस कितना हो गया बेटा ये, अरे यार माइनस ढाई सौ, ये हो गया बेटा माइनस ढाई सौ एक्स ए। तो यहां से बेटा एक्स ए कितना आ रहा है, एक्स ए कितना आ रहा है, इसको वहां ले जाओ, इस 700 को बेटा वहां ले जाओ, तो ये बन जाएगा माइनस सौ, माइनस सौ अपॉन माइनस सौ अपॉन माइनस ढाई सौ। तो ये कितना आ गया, कटा कटा टू, ये पांच, तो कितना आ गया बेटा एक्स ए कितना आ गया two by five which is zero point four, zero point four. X A अगर जीरो पॉइंट फोर है तो एक्स बी कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स। तो आंसर बेटा पहला ऑप्शन सही है, सही है या नहीं है बताइए, सही है या नहीं है बताइए, बताओ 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 बताओ, सही है या नहीं है, सही है या नहीं है, सही है या नहीं है, बोलिए। इजी इजी है भाई। अगर एक्स ए 0.4 है तो एक्स बी 0.6 होगा ना, क्यों ऐसा क्यों होगा बेटा? क्योंकि एक्स ए, एक्स ए और एक्स बी कितना होगा बेटा जब ऐड करोगे तो कितना होगा, वन होगा। आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। क्या बोल रहे हो बेटा, गुजसेट में क्या आया था सर? ये क्वेश्चन गुजसेट 2024 में भी आया था। हाँ बेटा, हमसे ही तो लिया था उन्होंने, हमसे ही लिया था बेटा उन्होंने ना, उन्होंने हमसे ही पेपर सेट करवाया था। वो तो मैं आपको बताता नहीं हूँ बेटा, वरना तो अभी देखो neet के सवाल करवा रहा हूँ ये। दो हज़ार चौबीस में जब पेपर देखा होगा तो बोलोगे अरे सर देखो वहां से आया था, तो मुझे तो पता है बेटा कहाँ से आएगा पेपर, है ना। वो तो मैं यार लीक नहीं करता पेपर, ठीक है, वरना मुझे पता था बेटा गुजसेट कहाँ से बना था। ऐसे बेटा neet के बारे में पता है, घबराओ नहीं तुम, ठीक है। चलो ये करो, ये करो बेटा, ये करो बेटा। हाँ बेटा, जो पढ़ाया वही आया, ऐसे थोड़ी ना है बेटा, अपन भी वीडियो बनाएंगे, जो पढ़ाया वही आया। अब देखो क्या बोल रहा है, अब देखो ये क्या बोल रहा है, ये बढ़िया सवाल है, स्टार मार्क कर लो इसको, इसको स्टार मार्क कर लो, ये बढ़िया सवाल है, ठीक है, बढ़िया सवाल है। अब देखो क्या बोल रहा है, अब ध्यान से समझना बेटा। देखो ऐसे सवालों से घबराना नहीं होता है, है बहुत ईजी, लेकिन अंग्रेजी में कंफ्यूज कर रहा है। किसमें कंफ्यूज कर रहा है? अंग्रेजी में। देखो क्या बोल रहा है, सुनना ध्यान से, देखो क्या बोल रहा है। बोल रहा है vapour pressure of a solvent decreases by 10 mm of Hg when a non-volatile solute was added to the solvent, ठीक है। The mole fraction of solute is 0.2। अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से, क्या बोल रहा है? वेपर प्रेशर बेटा कितना डिक्रीज हुआ? 10 mm से, मतलब डेल्टा पी कितना है? 10 है, ठीक है सर। मोल फ्रैक्शन कितना है? 0.2 है। मोल फ्रैक्शन कितना है? 0.2 है। अब सुनना ध्यान से, क्या इतनी कहानी सुन के, क्या इतनी कहानी सुन के क्या मैं ये लिख सकता हूं, क्या मैं ये लिख सकता हूं, सुनना, अरे कहां गया, क्या मैं ये लिख सकता हूं R L V P is delta P by P naught equals to X B. मुझे बताओ क्या मैं ये कहानी लिख सकता हूं, क्या क्या ये कहानी मैं लिख सकता हूं? हाँ, डेल्टा पी कितना है? 10 है, ठीक है, पी नॉट तो पी नॉट है, एक्स बी इज 0.2। तो यहां से जब मैं सॉल्व करूंगा तो पी नॉट की वैल्यू कितनी है? 50। यहां तक किसी को समस्या है तो बोलिए, यहां तक किसी को समस्या है तो बोलिए, यहां तक तो किसी को समस्या नहीं। हाँ, अब आगे बढ़ो सवाल, अब आगे बढ़ो सवाल। अब देखो क्या बोल रहा है, अब भाई साहब बोल रहा है what should be the mole fraction of solvent. अब देखो क्या बोल रहा है, mole fraction of solvent if the decrease in vapour pressure is is 20 mm of Hg। अब देखो बेटा केस टू क्या है, अब देखो केस टू क्या है, डेल्टा पी कितना आ गया? 20 mm ऑफ Hg। क्या मैं ये लिख सकता हूं? यहां पे देखो डेल्टा पी बाय पी, जो कि क्या होता है, relative lowering of vapour pressure is mole fraction of solute. Delta P कितना है? 20। यहां पे देखो डेल्टा पी कितना है बेटा? 20।
पी नॉट कितना है, ये क्या है बेटा, पी नॉट, पी नॉट कितना है, अभी अभी आपने निकाला, अभी अभी आपने निकाला कितना, 50, कितना 50, तो ये कौन है, एक्स बी, तो एक्स बी कितना आ गया, 0.4। अब मेरे को ये बता, क्या आपका आंसर 0.4 है क्या? आपका आंसर 0.4 है क्या? नहीं, सवाल पढ़ो क्या बोल रहा है, what should be the mole fraction of solvent. आपसे क्या पूछ रहा है, एक्स ए पूछ रहा है, तो एक्स ए कितना है, 0.6, आंसर सेकंड ऑप्शन। कुछ बच्चे यहां तक भी पहुंच जाएंगे, लेकिन सवाल अगर आप लोग सही से नहीं पढ़ोगे, आपसे बेटा मोल फ्रैक्शन सल्यूट का नहीं पूछा है, मोल फ्रैक्शन सॉल्वेंट का पूछा है। हमेशा ध्यान रखना बेटा, जो आपका आरएलवीपी होता है, आरएलवीपी क्या होता है, यहाँ पे लिख रहा हूं बेटा कौन सा फॉर्मूला यूज करा, RLVP is what, delta P by P naught is what, mole fraction of solute, mole fraction of solute. समझे? एक बच्चा बेटा बार बार पूछ रहा है कि पिछले सवाल में हमें ये कैसे पता चलेगा कि एक्स ए और एक्स बी पूछा है। आप देखो क्या बोल रहा है, आपको बोल रहा है कॉम्पोजिशन बताओ लिक्विड फेज में, तो लिक्विड फेज में अगर आपसे पूछे तो एक्स ए एक्स बी तो बताओगे, अगर वेपर फेज में पूछता है तो वाई ए और वाई बी बताते हो, ठीक है। अगर आपसे लिक्विड फेज में पूछ रहा है तो एक्स ए और एक्स बी ही बताओगे। ये वाला समझ में आया है? स्टार मार्क करा है बेटा, इसको ध्यान से देखिएगा। रिपीट करें, रिपीट करें, रिपीट करो यार, रिपीट करो तुम यार, समझो यहाँ पे बढ़िया सवाल है, दिमाग को चलाओ भैया, लेट के मत पढ़ो, खड़े हो जाओ। इसी तरीके के सवाल आएंगे neet के एग्जामिनेशन में। टुच्चा सवाल है बेटा, बहुत इजी सवाल है, लेकिन सोचो यहां देखो पहले क्या बोल रहा है, वेपर प्रेशर कितने से कम हुआ, 10 से, तो डेल्टा पी कितना है, 10। मोल फ्रैक्शन सल्यूट का दे दिया 0.2, तो मैंने आरएलवीपी लगाया, मैंने आरएलवीपी लगाया तो मैं यहां से पी नॉट निकाल दिया। पी नॉट कितना है, 50 है, पी नॉट कितना है, 50 है, ठीक है। दूसरा केस क्या बोल रहा है, दूसरा केस बोल रहा है कि इस बार वेपर प्रेशर गिरा 20 से, तो 20 से वेपर प्रेशर गिरा और यहां पे पी नॉट कितना है, 50, तो यहां पे देखो 20 बाय 50, तो मेरे पास X B mole fraction solute का कितना आ गया, 0.4। अब सल्यूट का नहीं पूछा है, सॉल्वेंट का पूछा है, तो सॉल्वेंट का कितना हो जाएगा, 0.6, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा, ये सवाल करो। ये बेटा उन चार फॉर्मूले से सवाल है, उन चार फॉर्मूले से सवाल है, है ना, जो आप लोगों के मोल कॉन्सेप्ट में, जो आपके सोल्यूशंस में आते हैं, चार इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज जो आप लोगों को बता रखे हैं, जो आप लोगों ने अभी तक याद नहीं करा होगा, है ना, वहां से बेटा ये सवाल है। क्या है बेटा सवाल, यहाँ पे देखो, molality equals to mole fraction solute into हजार, नहीं याद है तो बेटा याद होना चाहिए, mole fraction solvent into molar mass of solvent, ठीक है।
ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, मोल फ्रैक्शन सल्यूट का निकालना है, तो मोल फ्रैक्शन सल्यूट का क्या मान लो, ए मान लो। मोल फ्रैक्शन सल्यूट का क्या मान लो बेटा, ए मान लो, इंटू हजार। सॉल्वेंट का कितना हो जाएगा, वन माइनस ए। सॉल्वेंट का कितना हो जाएगा बेटा, वन माइनस ए। अगर सल्यूट का ए है मोल फ्रैक्शन तो सॉल्वेंट का हो जाएगा one minus A into molar mass of solvent. Aqueous solution है तो एक्वस में बेटा मोलर मास है अठारह और मोलालिटी कितनी हो गई एक, मोलालिटी कितनी हो गई एक। तो यहां से ए निकाल देना, ए निकाल देना, ए निकाल देना। ए जैसे ही आप निकालोगे तो क्या आएगा, कितना आएगा, कितना आएगा, zero point zero one seven seven. ठीक है, पीवाई क्यू है ये, ये पीवाई क्यू है। जीरो पॉइंट सिक्स कैसे आया बेटा? अंशु शर्मा जी कहाँ खोए हुए हो बेटा? ये चीजें ना पूछते हुए भी बेटा आपको खौफ खौफ लगना चाहिए अंदर से कि अगर एक्स बी जीरो पॉइंट फोर है तो एक्स ए बेटा जीरो पॉइंट सिक्स ही होगा, क्यों है ना? अगर ये चीज बेटा नहीं पता है ना तो भैया बहुत गड़बड़ की बात है, है ना। फिर बेटा विक्ट्री मैच, ठीक है, ठीक है। एक्स और एक्स भी कितना रहता है बेटा, वन रहता है। तो अगर एक जीरो पॉइंट फोर है तो दूसरा दूसरा जीरो पॉइंट सिक्स होगा, ताकि ऐड करोगे तो कितनी वैल्यू आएगी, वन आएगी। ठीक है, ठीक है, चलो ये करो बेटा। अगेन उन चार इंपॉर्टेंट फॉर्मूले से सवाल, चार इंपॉर्टेंट फॉर्मूले से सवाल अगेन करिए, करिए बेटा। बोल रहा है what is the molarity, what is the molarity of H two S O four solution that has density of one point eight four gram per cc and contains ninety eight percent by mass. क्या फॉर्मूला था, याद है formula? Molarity equals to ten into percentage weight by weight into density upon molar mass solute, upon molar mass solute. सही है, सही है, हम्म हम्म सही है। अठारह कैसे आया बेटा? एक्वस सोल्यूशन दे रखा था, मोलर मास एक्वस मतलब पानी है, तो मोलर मास पानी का कितना बेटा अठारह। ये करो। अब ये देखो क्या बोल रहा है, ten into percentage weight by weight, कितना दे रखा है, नाइनटी एट दे रखा है। डेंसिटी कितनी है बेटा, one point eight four upon molar mass of solute, again क्या है बेटा, H two S O four. H two S O four है तो मोलर मास कितना है बेटा, नाइनटी एट, नाइनटी एट। अब बेटा काटा पेटी कर दो, यहां से यहां गया दस इंटू वन पॉइंट एट फोर कितना आ गया बेटा, eighteen point four, eighteen point four. Answer बेटा ए ऑप्शन सही है। आगे बढ़े, ये फॉर्मूला याद रखिएगा बेटा, फॉर्मूला ये याद रखिएगा, फॉर्मूला ये याद रखिएगा, ठीक है। चलो आगे आ जाओ, ये करो, ये करो, अब देखो ये करो, ये करो, ये करो, ये करो, ये करो, ये करो, ये करो। अब यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, ढाई लीटर है, हाँ, वन मोलर है एन ए ओ एच, तो यहाँ पे देखो एक एन ए ओ एच है, ढाई लीटर है और वन मोलैरिटी है। दूसरा क्या है बेटा, दूसरा भी NaOH है, तीन लीटर है और 0.5 मोलैरिटी है। दूसरा भी क्या है बेटा आपका, NaOH है, तीन लीटर है और 0.5 मोलैरिटी है। टोटल मोलैरिटी पूछ रहा है, टोटल मोलैरिटी पूछ रहा है। अब देखो क्या यहाँ पे दोनों बेस है, हाँ दोनों बेस है, तो चीजें आप लोग क्या करोगे, ऐड करोगे। चीजें क्या करोगे, ऐड करोगे। M one V one plus M two V two upon V one plus V two. तो यहाँ पे देखो क्या है, एम वन क्या है, एक मोलर, कितना, ढाई लीटर, तो यहाँ पे वन इंटू ढाई प्लस मोलारिटी कितनी है, जीरो पॉइंट फाइव, वॉल्यूम कितनी है तीन, zero point five into three upon V one plus V two, तीन और ढाई कितना, साढ़े पांच, ढाई प्लस तीन, तो यहाँ पे देखो कितना आ रहा है, this is two point five, this is one point five, two point five, one point five, ये हो गया बेटा four, four upon five point five. कितना आ रहा है यार ये, कितना आ रहा है ये, सी ऑप्शन आ रहा है, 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 सी ऑप्शन। ठीक है, सॉल्व कर लेना, सॉल्व कर लेना, वेरी इजी, वेरी इजी। आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। सर ये कैसे पता चलेगा कि कौन सा फॉर्मूला कब आएगा? भाई सवाल पढ़ के, सवाल पढ़ के यार, सवाल पढ़ के यार, आपसे मोलारिटी पूछी है, आपको परसेंटेज वेट बाय वेट दे रखा है, तो यही फॉर्मूला लगाओगे। आ जाओ, चलो ये करो, ये करिए बेटा, ये करिए। For an ideal solution correct option, ये बता चुका हूं बेटा आज के ही सेशन में, आज के ही सेशन में बेटा बता चुका हूं। बताओ आंसर बताओ, आइडियल सोल्यूशन में क्या होता है बेटा? डेल्टा जी मिक्सिंग जीरो होती है? नहीं, नहीं बेटा नहीं, ये नहीं हो सकता। Delta S mixing greater than zero, delta G mixing less than zero, ये तो बेटा ऑलवेज है, ये तो बेटा ऑलवेज है। ठीक है, ठीक है। और आइडियल में क्या होता था बेटा, डेल्टा वी मिक्सिंग भी जीरो और डेल्टा एच मिक्सिंग भी जीरो। तो बेटा फोर्थ ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। अब ये करो बेटा, अब ये भी बेटा इजी सवाल है, ये भी इजी सवाल है। इस तरीके के बेटा पीवाईक्यू में सवाल आ चुके हैं, इसलिए मैंने ये वाला लिया है सवाल, इसलिए मैंने ये वाला लिया है सवाल। देखो क्या बोल रहा है यहाँ पे, देखो क्या बोल रहा है यहाँ पे, देखो क्या बोल रहा है। आपको P का प्रेशर कितना दे दिया, अच्छा ऐसा करो, PV मजा नहीं आता, PV मजा नहीं आता, P को बोल दो बेटा A, Q को बोल दो बेटा B, ठीक है, P को बोल दो बेटा A, Q को बोल दो B। तो यहाँ पे P not A कितना दे रखा है 80, P not B कितना दे रखा है 60, ठीक है। मोल्स भी दे रखे हैं, P के मोल्स कितने दे रखे हैं, P के मोल्स दे रखे हैं 3, तो मतलब एन ए कितना है 3, एन बी कितना है 2। तो यहां से मोल फ्रैक्शन निकालो, यहां से मोल फ्रैक्शन निकालो बेटा, मोल फ्रैक्शन निकालो। सर कैलकुलेटर अलाउड है क्या? बेटा कौन सा एग्जाम दे रहे हो ये पता है तुम्हें? पहले तुम बेटा एग्जाम का नाम बताओ, उसके बाद मैं बताऊंगा कैलकुलेटर अलाउड है या नहीं है, ठीक है। मोल फ्रैक्शन निकालोगे, तीन खुद के मोल्स, टोटल मोल्स बेटा पांच, तीन बटे पांच, एक्स बी दो बटे पांच, पी टोटल बेटा, पी टोटल। सर पता नहीं सर, सर घर वालों ने फॉर्म भर दिया सर, तो अब तो सर देना पड़ेगा। हम्म हाँ सर पता नहीं कौन सा एग्जाम है। हम्म ठीक है, काटा पीटी करो बेटा, काटा पीटी करो। हाँ मस्त मस्त बच्चे हैं यार आप लोग, एक नंबर हो यार, आपको पता है ना बेटा, आप लोग बेटा वन पीस हो, आपको पता है ना। सिक्सटीन इंटू थ्री कितना होता है बेटा? अड़तालीस। बारह इंटू दो कितना होता है बेटा? चौबीस। कितना होता है बेटा? चौबीस। तो अड़तालीस चौबीस बहत्तर, आंसर कितना है बेटा? Seventy two, seventy two. आपको पता है ना बेटा आप लोग वन पीस हो, एक नंबर, एक नंबर, इकलौते हो बेटा पूरे दुनिया में, इकलौते हो बेटा पूरे दुनिया में। चलो बेटा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री की बारी, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री की बारी बेटा, एक बार हू हा कर दो चैट सेक्शन में। पहला चैप्टर फिनिश हो चुका है, पहला चैप्टर बेटा फिनिश हो चुका है। हू हा करेंगे बेटा चैट सेक्शन में, हू हा करेंगे बेटा चैट सेक्शन में। आ जाओ जी, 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 ठीक है, आ जाओ। चलो अब यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे ये आप लोगों को सवाल दे दिया। अब सुनो ध्यान से क्या बोल रहा है। एक आपको इक्वेशन दे दी है, बिल्कुल ठीक है। Taking place in a galvanic cell is represented by, cell को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, सेल को बेटा रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, सेल को रिप्रेजेंट करते हैं, पहले बेटा आप लोग लिखते हो एनोड को, हाँ जी, फिर लगाते हो डबल डंडे, फिर लगाते हो कैथोड, इस तरीके से लिखते हैं। पहले एनोड लिखते हो, फिर डबल डंडे आते हैं, फिर कैथोड लिखते हो, हाँ या ना? हाँ सर। एनोड पे बेटा क्या हो रहा होता है? ऑक्सीडेशन। कैथोड पे क्या हो रहा होता है? रिडक्शन। हाँ जी सर, हाँ जी सर, हाँ जी सर। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, अब देखो ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है, ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है। यहाँ पे बेटा आयरन चाचा, सॉरी आयरन नहीं, यहाँ पे बेटा आपके हाइड्रोजन चाचा, हाइड्रोजन चाचा यहाँ पे देखो जीरो पे है, हाँ, यहाँ पे किसमें बेटा प्लस वन में है। तो क्या ये ऑक्सीडेशन है, क्या ये ऑक्सीडेशन है? हाँ। रिडक्शन किसका हो रहा है? रिडक्शन हो रहा है बेटा यहाँ पे Ag प्लस वन में है, Ag बेटा जीरो में जा रहा है, तो प्लस वन से बेटा जीरो है, प्लस वन से बेटा जीरो है। ये है आपका रिडक्शन, ये है बेटा आपका रिडक्शन। सही है, सही है। क्या हो गया यार? हम्म, सही है, सही है, ठीक है। तो कुछ नहीं, अब देखो ऑक्सीडेशन क्या है, हाइड्रोजन जा रहा है H प्लस में, हाइड्रोजन जा रहा है H प्लस में। अब यहाँ पे देखो बेटा, यहाँ पे देखो बेटा, यहाँ पे देखो बेटा, यहाँ पे देखो, हाइड्रोजन किसमें जा रहा है, इसमें KCl में जा रहा है, तो ये तो गड़बड़ है। हाइड्रोजन किसमें जा रहा है बेटा, H प्लस में जा रहा है, ये सही है, ये सही है बेटा, ये सही है, ये सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। और रिडक्शन में देखो क्या हो रहा है, रिडक्शन में आपका AgCl जा रहा है Ag में, तो रिडक्शन में देखो क्या हो रहा है, रिडक्शन में क्या हो रहा है, रिडक्शन में AgCl जा रहा है Ag में। तो थर्ड ऑप्शन बेटा, थर्ड ऑप्शन सही है, थर्ड ऑप्शन सही है, ठीक है। H2 जा रहा है H प्लस में, ये परफेक्ट है। यहाँ पे देखो बेटा AgCl जा रहा है Ag में, AgCl जा रहा है Ag में, ये भी सही है बेटा, ये रिडक्शन हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। थर्ड ऑप्शन सही है या नहीं है बताइए, बताइए बेटा, बताइए, बताइए बेटा, बताइए। एक सेकंड रुको यार, क्या हो गया यार, एक सेकंड। आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलो ये करो, चलो ये करो, ये करिए बेटा, ये करिए। Limiting molar conductivity, limiting molar conductivity किसकी बेटा, NH4OH की। कौन सा लॉ है बेटा, कोलराउश लॉ। कौन सा लॉ है बेटा, कोलराउश लॉ। तो मुझे ये बताओ लैम्डा एम इन्फिनिटी NH4OH की कैसे लिखोगे, कैसे लिखोगे, lambda M infinity NH4 plus plus lambda M infinity OH minus ion, ऐसा लिखोगे? बताओ जरा किसमें बैठ रहा है, बताओ जरा किसमें बैठ रहा है, यहाँ पे देखो, बताइए किसमें बैठ रहा है, NH4OH, NH4OH किसमें बैठ रहा है बेटा, मैं भी देखूं किसमें बैठ रहा है, किसमें बैठ रहा है, किसमें बैठ रहा है। अम, हम्म, क्या आंसर आ रहा है, डी ऑप्शन दिख रहा है, कैसे, यहाँ पे देखो बेटा डी ऑप्शन है, डी ऑप्शन कैसे, NH4Cl। अब देखना केवल आयंस पे ध्यान लगाओ, सवाल आ जाए, आंसर आ जाएगा। यहाँ पे NH4 प्लस, यहाँ पे Cl माइनस, यहाँ पे कौन है बेटा NaOH, तो Na प्लस OH माइनस। यहाँ पे कौन है बेटा Na प्लस और Cl माइनस, माइनस साइन के साथ है, तो यहाँ पे आएगा minus Na plus minus Cl minus. तो देखो ये Na प्लस और ये Na प्लस कैंसल, ये Cl माइनस और ये Cl माइनस कैंसल, बचा कौन, NH4 और OH। यही तो चाहिए था, यही तो चाहिए था बेटा, NH4 और OH, तो यही तो चाहिए था। तो आंसर आ गया बेटा डी ऑप्शन। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, जोर से बोलो बेटा, जोर से बोलो बेटा। इजी और नॉट, इजी और नॉट, इजी और नॉट, ठीक है बेटा, हाँ ठीक है, ठीक है, चलो ये करो बेटा। अब ये करिए सवाल, इस तरीके का सवाल करो, इस तरीके का सवाल करो। ऐसे सवाल आप लोग बेटा पीवाईक्यूज में भी देखोगे। ये करना जरा, ये करना जरा। सर पी ब्लॉक कब पढ़ाओगे? पी ब्लॉक बेटा मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया है, चार दिन पहले का अगर मेरा सेशन देखोगे इसी चैनल पर लाइव क्लास वाला, तो मैंने पी ब्लॉक का क्लास ट्वेल्थ पढ़ाया था, पी ब्लॉक का क्लास इलेवेंथ भी पढ़ा चुका हूं मैं, इस चैनल पर अवेलेबल है, वीडियो जाके आप लोग देख सकते हो। देखो क्या बोल रहा है, if E naught cell for the given reaction is negative value. आप सुनिएगा ध्यान से, ई नॉट सेल की वैल्यू क्या है? नेगेटिव। एक बात सुन ले बेटा, जो ई नॉट का साइन होता है उससे उल्टा साइन होता है डेल्टा जी का, तो यहां से बेटा डेल्टा जी नॉट कितना हो जाएगा? ग्रेटर देन जीरो। हाँ या ना? हाँ या ना? अगर ई नॉट नेगेटिव है तो डेल्टा जी क्या आएगा बेटा? पॉजिटिव आएगा। डेल्टा जी क्या आएगा? पॉजिटिव आएगा। सही है, ये चीज याद रहेगी, ये चीज याद रहेगी। हाँ, और एक और चीज सुन लो बेटा, एक और चीज सुन लो, ये कहां से आ रहा है? ये आ रहा है आपका ई नॉट इक्वल्स टू, या फिर या फिर ऐसे के इक्विलिब्रियम जानना है ना, तो के इक्विलिब्रियम यहाँ पे पता है क्या रहेगा? K equilibrium would be, K equilibrium would be less than one, K equilibrium would be less than one. तो आंसर बेटा डी ऑप्शन। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। ये बताओ चलो, अरे ये तो मैंने अभी बताया यार, फर्जी बेटा फर्जी, नॉन इलेक्ट्रोलाइट, तीन तिगड़म बेटा, तीन तिगड़म, तीन तिगड़म बेटा, कौन है बेटा तिगड़म? कौन है? यूरिया है, ग्लूकोज है, और कौन है? सुक्रोज है। ठीक है, यूरिया का फॉर्मूला क्या होता है? N H two C O N H two. Glucose कौन है बेटा? C six H twelve O six. Sucrose कौन है बेटा? सुक्रोज कौन है? सुक्रोज है बेटा C twelve H twenty two O eleven. Answer बेटा थर्ड ऑप्शन। नॉन इलेक्ट्रोलाइट जो वेंट ऑफ फैक्टर रहता है वो कितना रहता है? वन रहता है। वेंट ऑफ फैक्टर कितना रहता है? वन रहता है। ठीक है, चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े। ये करो जरा सवाल। अब देखो इस तरीके के सवाल कैसे करोगे, बेहद इंपॉर्टेंट है, बेहद इंपॉर्टेंट है इस तरीके के सवाल। ऐसे सवाल आप लोगों को इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में भी दिखते हैं, ऐसे सवाल आप लोगों को रेडॉक्स रिएक्शन में भी दिखते हैं। जरा एक बार ट्राई करो। देखो आपको स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दे रखा है। अब सुनना, सबसे पहले सीख क्या मिलेगी? सबसे पहले सीख मिलेगी इन वर्ड्स से। आपको केवल बोला है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है। अगर आपको केवल इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बोल रहा है, सवाल में ये नहीं दे रखा कि रिडक्शन है ऑक्सीडेशन है, तो आप लोग इसे रिडक्शन मानोगे। क्या ये बात समझे हम?
क्या ये बात समझे हम? अगर कुछ नहीं दे रखा है तो हम लोग इसे क्या मानेंगे? रिडक्शन मानेंगे, ठीक है। अब देखो तीन मेटल है, अब सुन ध्यान से, लिख ले ये चीज लिख ले, रिडक्शन पोटेंशियल दे रखे हैं तो रिडक्शन पोटेंशियल ऐसे लिख लूं, x प्लस वन से गया x, y प्लस वन से गया y, z प्लस वन से गया z। क्या मैं ये लिख सकता हूं? क्या मैंने रिडक्शन लिखा है? प्लस वन से जीरो, प्लस वन, प्लस वन से जीरो, प्लस वन से जीरो। क्या ये मैंने रिडक्शन लिखा है? हाँ। इसकी वैल्यूज कितनी है? इसकी वैल्यूज है माइनस वन पॉइंट टू, इसकी वैल्यूज है जीरो पॉइंट फाइव, इसकी वैल्यूज है माइनस तीन। सही है? हाँ या ना? हाँ या ना? हाँ। अब देख यहाँ पे क्या बोल रहा है, रिड्यूसिंग पावर के बारे में बात कर रहा है। क्या बोल रहा है? रिड्यूसिंग पावर के बारे में बात कर रहा है। रिड्यूसिंग पावर का मतलब क्या है? सामने वाले को रिड्यूस करेगा, इसका मतलब खुद क्या होगा? इसका मतलब खुद क्या होगा? खुद क्या होगा? खुद ऑक्सीडेशन होगा, खुद ऑक्सीडेशन होगा। रिड्यूसिंग पावर की बात कर रहा है ना, तो खुद का क्या होगा? ऑक्सीडेशन। तो आपको क्या देखना है? ऑक्सीडेशन पोटेंशियल देखना है। आपको क्या देखना है? ऑक्सीडेशन पोटेंशियल देखना है। ये सब मैंने क्या लिख दिया है? ये सब तो रिडक्शन है। तो ऑक्सीडेशन कितना हो जाएगा? इसका माइनस वन पॉइंट टू का हो जाएगा प्लस वन पॉइंट टू, इसका प्लस जीरो पॉइंट फाइव का हो जाएगा minus zero point five, minus three का हो जाएगा प्लस थ्री। अब सबसे ज्यादा ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, सबसे ज्यादा ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, तो सबसे ज्यादा ऑक्सीडाइज कौन होना चाह रहा है? ये। सबसे ज्यादा अगर ये ऑक्सीडाइज होगा तो सामने वाले को क्या करेगा? रिड्यूस। तो Z सबसे पहले, फिर X, फिर Y, तो Z X Y, तो थर्ड ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन। दिमाग में फीड हुआ है, दिमाग में फीड हुआ है, दिमाग में फीड हुआ है। अब सुन लो ध्यान से, मैं आप लोगों को रटवा देता हूं, ठीक है। समझ में आया तो अच्छी बात है, रट लो वरना, रट लो वरना। सुनो ध्यान से, अगर आपको बोल रहा है रिड्यूसिंग पावर बताओ, तो आप लोग क्या देखोगे? ऑक्सीडेशन पोटेंशियल चेक करोगे। अगर आपको बोल रहा है रिड्यूसिंग पावर बताओ, तो आप लोग क्या करोगे? ऑक्सीडेशन पोटेंशियल चेक करोगे। और वहीं पर ही अगर आपको ऑक्सीडाइजिंग पावर बोल रहा है, ठीक है, तो खुद सामने वाले को क्या कर रहा है? ऑक्सीडाइज कर रहा है, तो खुद क्या होगा? रिड्यूस। तो आप लोग क्या चेक करोगे? रिडक्शन पोटेंशियल। क्या चेक करोगे? रिडक्शन पोटेंशियल चेक करोगे, ठीक है। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं बेटा, स्पैम मत करिए चैट सेक्शन में, ठीक है। लास्ट रिक्वेस्ट है बेटा, लास्ट वार्निंग है आपको, ये चीज समझिए। और जो बच्चे आए हैं, हजारों बच्चे, उनका एक्सपीरियंस खराब मत करिए, ठीक है। लास्ट वार्निंग दे रहा हूं, शांति से बैठ जाओ, ठीक है। स्पैम मत करो चैट सेक्शन में, ठीक है।
समझ गए? ये रिड्यूसिंग पावर बोले तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल चेक करना, ऑक्सीडेशन पावर बोले तो रिडक्शन पोटेंशियल चेक करना, क्योंकि अभी आपके सवाल आने वाले, अभी आपके सवाल आने वाले, ठीक है, अभी आपके सवाल आने वाले। जैसे ये देखो, जैसे ये देखो, आ जाओ जरा, आ जाओ जरा, ये देखो, ये करो, ठीक है, ये करिए, जैसे ये करिए, स्टैंडर्ड रिडक्शन वैल्यूज आपको दे रखी है, स्टैंडर्ड रिडक्शन वैल्यूज आपको दे रखी है, ठीक है, आपको लिथियम की दे रखी है, बेरियम की दे रखी है, सोडियम की दे रखी है, मैग्नीशियम की दे रखी है। आगे क्या बोल रहा है, which one of the following is the strongest oxidising agent. सामने वाले को ऑक्सीडाइज करेगा तो खुद क्या होगा, रिड्यूस। आपसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट पूछा है, आपसे बेटा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट पूछा है, तो आप लोग क्या चेक करोगे, check reduction potential, check reduction potential. क्या चेक करोगे, रिडक्शन पोटेंशियल चेक करोगे, समझे या नहीं? अरे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर रहा है, खुद का क्या होगा, रिडक्शन, तो रिडक्शन पोटेंशियल चेक करेंगे। और आपको दे भी क्या रखे हैं, रिडक्शन पोटेंशियल ही दे रखे हैं, रिडक्शन पोटेंशियल ही दे रखे हैं। तो लिथियम प्लस वन का कितना दे रखा है, माइनस थ्री पॉइंट जीरो थ्री। या फिर आप देख लो ना सबसे बड़ा किसका है, सबसे बड़ा रिडक्शन पोटेंशियल किसका है, सबसे बड़ा रिडक्शन पोटेंशियल किसका है, सबसे बड़ा रिडक्शन पोटेंशियल किसका है, यहाँ पे minus three point zero three, minus two point seven three, minus two point seven one, minus two point three one. तो ये सबसे बड़ा है, माइनस टू पॉइंट थ्री वन ये सबसे बड़ा है, मतलब मैग्नीशियम का सबसे बड़ा है। Answer D option, answer D option. समझे? केवल बेटा सुनना नहीं है, केवल ये नहीं सुनना कि टीचर सॉल्व कर रहा है, हाँ जी हाँ जी, बल्ले बल्ले बल्ले, मजा आ गया मजा आ गया मजा आ गया, ये नहीं देखना है। आप समझो टीचर क्या कर रहा है। स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, सामने वाले को आप ऑक्सीडाइज कर रहे हो तो खुद का क्या होगा, रिडक्शन। तो रिडक्शन पोटेंशियल चेक करने हैं। अब रिडक्शन पोटेंशियल सबसे बड़ा किसका है, पहले वाले का है माइनस थ्री पॉइंट जीरो थ्री, दूसरे का माइनस टू पॉइंट सेवन थ्री, फिर माइनस टू पॉइंट सेवन वन, फिर बेटा माइनस टू पॉइंट थ्री सेवन। तो ये सबसे बड़ी वैल्यू है ना, और ये किसकी है बेटा, मैग्नीशियम की। तो यहां पे लिख दिया, यहां पे लिख दिया, यहां पे लिख दिया। समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो? हम्म हम्म ठीक है, ठीक है। चलो चलो सवाल करो, सवाल करो, सवाल करो बेटा, इसी बात पे सवाल करो।
सवाल करो इसी बात, ठीक है, सवाल करिए। रुक जाओ यार बेटा तुम, चलो और करो बेटा स्पैम। और कौन है स्पैमर? ठीक है आ जाओ और करो स्पैम बेटा, अभी और डालते हैं। अब यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, A L two S O four whole thrice बोल रहा है। यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पे क्या बोल रहा है, देखो क्या बोल रहा है, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, ठीक है। तो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस आपको दे रखी है A L two S O four whole thrice. मैंने इक्विवेलेंट में आपको बताया है, मैंने इक्विवेलेंट में आपको बताया है, यहाँ पे जो नंबर है ये नहीं लेते, ये जो नंबर है ये हम लोग नहीं लेते हैं। तो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस किसकी लोगे बेटा, एल्यूमिनियम प्लस थ्री की, और इक्विवेलेंट कंडक्टेंस किसकी लोगे बेटा, सल्फेट की, ठीक है। तो ये मत लेना कि यहाँ पे तीन सल्फेट है तो तीन से मल्टीप्लाई करा, यहाँ पे दो एल्यूमिनियम है तो दो से मल्टीप्लाई करा, नहीं नहीं, ठीक है। तो answer is your, answer is your third option, answer is your third option, ठीक है, ठीक है, ठीक है बेटा, ठीक है, ठीक है। चलो आगे बढ़े। इक्विवेलेंट में बेटा आप लोग मल्टीप्लाई नहीं करोगे, इसको दो से मत करना, इसको तीन से मत करना। और वहीं पर ही अगर मोलर कंडक्टिविटी होती बेटा, अगर मोलर कंडक्टिविटी होती तो क्या करते बेटा, मोलर कंडक्टिविटी होती तो क्या करते, मुझे बताओ जरा, मोलर कंडक्टिविटी होती तो क्या करते? यहाँ पे दो एल्यूमिनियम है तो यहाँ पे क्या करोगे बेटा, दो से मल्टीप्लाई। यहाँ पे क्या है बेटा, तीन सल्फेट, तो क्या करोगे, तीन से मल्टीप्लाइड, ठीक है, ठीक है, ठीक है। इक्विवेलेंट में नहीं करते, मोलर में करते हैं, मोलर में करते हैं। चलो आगे बढ़े, चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, ये सब कर लोगे। अब ये करो, चलो फैराडे के लॉ भी देख ले बेटा, फैराडे के लॉ भी देख लेते हैं। करना जरा इस तरीके, इसको सवाल करना, इसके सवाल करना जरा करिए। On passing current through two cells connected in series containing solutions AgNO3 and copper sulfate, ठीक है जी। आपके कौन कौन से सॉल्यूशंस है बेटा, आपका एक सॉल्यूशन है AgNO3 का, तो यहाँ पे है Ag plus one में, एक है बेटा कॉपर सल्फेट का, कॉपर है बेटा प्लस टू में, ठीक है, हाँ जी। क्या बोल रहा है, 0.18 gram of Ag is deposited, the amount of copper deposited. आपका ये किसका लॉ है, ये कौन सा, कौन सा सवाल है, ये है बेटा ये है बेटा फैराडेज सेकंड लॉ। ये कहां से सवाल है बेटा? Faraday's second law, Faraday's second law से बेटा सवाल है। क्या है बेटा फैराडे का सेकंड लॉ? क्या है बेटा फैराडे का second law? Weight of copper upon weight of silver is equal to equivalent weight of copper upon equivalent weight of silver. ये था, ये था, हाँ जी। वेट कॉपर का आपसे पूछा है, वेट कॉपर का आपसे पूछा है, तो वेट ऑफ कॉपर, सिल्वर का 0.18, ठीक है। इक्विवेलेंट वेट कॉपर का कैसे निकालोगे बेटा? इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालोगे? Molar mass 63.5, N factor 2, क्यों? क्योंकि कॉपर प्लस टू में एग्जिस्ट कर रहा है। इक्विवेलेंट वेट सिल्वर का कैसे निकालोगे? मोलर मास 108 अपॉन 1, 1 क्या है बेटा? एन फैक्टर, क्यों? क्योंकि एजी प्लस वन में कर रहा है। तो क्या यहां से हम लोग कॉपर का वेट निकाल देंगे? मुझे बताइए, क्या यहां से हम लोग कॉपर का वेट निकाल देंगे? बताओ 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 बताओ, क्या यहां से कॉपर का वेट निकल जाएगा? हाँ या ना मेरे भाई? हाँ भाई निकल जाएगा ना? इजी और नॉट? बेटा सवाल तो कर ही रहे हैं, पूरी एक एक थ्योरी तक आप लोगों को बता रहे हैं, एक एक थ्योरी बेटा आपके जहन में बस जाएगी। क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? Easy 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 easy. अब ये तो अरे एक और चैप्टर हो गया देखते देखते, मतलब खत्म नहीं हुआ है। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का और सवाल लेके आऊं एंड में। देखो मैंने आप लोगों को क्या बोला था, मैंने आपको बोला था कि यार पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग एक बार सॉल्यूशंस, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री और केमिकल काइनेटिक्स तीनों एक बार हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद एंड में वापस से मैं आप लोगों को तीनों ही चैप्टर कराऊंगा, और फिर अगर समय बचा तो फिर हम लोग कुछ इलेवेंथ के सवाल भी देखेंगे, ठीक है ठीक है। तो आप लोग चलते हुए चलो, जैसे जैसे सवाल आते जा रहे हैं वैसे वैसे करते हुए चलो। शानदार बेस्ट फॉर्म ऑफ रिवीजन है, मैं आपको बता रहा हूं। जिसने बेटा ये पांच सेशन प्रहार के देख लिए ना, उसका कॉन्फिडेंस बेटा सुपर डुपर होएगा, आसमान के ऊपर होएगा बेटा उसका कॉन्फिडेंस, है ना। मेरे को पता है बेटा, आप लोग आओ तो सही, आप लोग पढ़ो तो सही, फिर देखो बेटा, है ना। चलो चलो बेटा, क्या बोल रहा है, what is the total order of the reaction. ये तो बड़ा ही आसान है, जो रेट लॉ दे रखा है उसमें ये नंबर ऐड कर दो, ये तो बड़ा आसान है। ये सी है, ये डी है, तो टोटल ऑर्डर कितना हो गया बेटा, C plus D, C plus D, तो आंसर बेटा सी ऑप्शन। ये तो टच्चा सवाल था, आगे बढ़ते हैं, टच्चा सवाल था, आगे बढ़ते हैं। अब ये देखो, इस तरीके के सवाल करो, इस तरीके के सवाल करिए, करना जरा, करना जरा।
आ जाओ, करिए, क्या बोल रहा है। When concentration of both reactant G and H is doubled, अब सुनिएगा ध्यान से, अब इस तरीके के सवाल आएंगे, इस तरीके के सवाल आएंगे। देखो आपके दो रिएक्टेंट हैं, कौन कौन से हैं, एक है बाबू G, एक है बाबू H। बोल रहा है दोनों की कॉन्सेंट्रेशन अगर डबल कर दी तो रेट इंक्रीजेस बाय 8 टाइम्स। ठीक है, सुन लेते हैं उसकी, सुन लेते हैं आगे क्या बोल रहा है। However, when concentration of G is doubled, keeping the concentration of H fixed, the rate is double. अब यहां देख, यहां से पता चल रहा है अपन को, यहां से पता चल रहा है अपन को क्या, देख क्या बोल रहा है। जब कॉन्सेंट्रेशन G की आपने क्या करी, डबल करी, तो रेट भी बेटा क्या हो गई, रेट भी बेटा क्या हो गई, डबल हो गई। तो क्या G की डिपेंडेंसी 1 है? सुन ध्यान से, अगर आपने G double करा तो रेट भी क्या हो रही है, डबल हो रही है। तो यहां पे अगर आप जैसे ऐसे करोगे, G को अगर आप डबल कर दोगे, है ना, तो ये जब ये 2 बाहर निकलेगा तो ये 2 की तरह ही तो निकलेगा, 2 की पावर 1 ही तो बनेगा। हाँ, तो रेट क्या बनेगी, 1 ही, रेट क्या होएगी बेटा, 2 टाइम्स ही होएगी। तो क्या यहाँ पे डिपेंडेंसी 1 दिख रही है आपको, डिपेंडेंसी 1 दिख रही है। तो यहाँ पे ऑर्डर कितना आ गया, G का ऑर्डर कितना आ गया, 1 आ गया। G का ऑर्डर कितना आ गया बेटा, 1 आ गया। हाँ जी सर। अच्छा और देखो, और देखो, अब देख क्या बोल रहा है। अब देखो वापस पहले वाले पे चलो, अब वापस पहले वाले पे चलो। G और H जब दोनों की डबल कर दी थी, मतलब आपने G की भी डबल कर दी, G की पावर तो हमें पता है 1 है, हाँ, और आपने H की भी क्या कर दी, डबल कर दी। H की पावर हमें नहीं पता, मान लो Y, मान लो Y, और ये वैल्यू कितनी बन गई, 8 टाइम्स बन गई। ये वैल्यू कितनी बन गई बेटा, 8 टाइम्स बन गई। अब आप खुद सोचो, अब आप खुद सोचो, ये, ये देखो यहां से, यहां से जब ये 2 बाहर निकलेगा तो 2 की पावर 1, यहां से क्या बनेगा, ये 2 की पावर 1 बनेगा, हाँ जी। और यहां पे देखो क्या आएगा, ये 2 की पावर y आएगा, यहाँ पे क्या आएगा बेटा, 2 की पावर y आएगा, इक्वल्स टू 8। अब इसे सॉल्व कर लो, सॉल्व कर लो, इसे डिवाइड कर दो, तो यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे ये आ रहा है 2 की पावर y is what, 4, ठीक है। और 4 को मैं क्या लिख दूंगा, 4 को मैं लिख सकता हूं 2 की पावर 2। तो क्या यहाँ पे y इक्वल्स टू 2 आ रहा है, क्या यहाँ पे y इक्वल्स टू 2 आ रहा है, हाँ। तो y की वैल्यू कितनी आ गई, 2, y की वैल्यू आ गई 2। तो टोटल ऑर्डर कितना हो गया, 1 plus 2 which is 3, which is 3। बताइए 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 बताइए, सही है, सही है या नहीं है, सही है या नहीं है, सही है या नहीं है? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं, क्या हम आगे बढ़ सकते हैं, क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? चलो ये करो, इस तरीके के सवाल करो बेटा, statement based, statement based, statement based.
बताओ जी, बताओ जी, बताओ जी, आ जाओ, ये करो। देखो क्या बोल रहा है, इक्वेशन है, हाँ जी, rate law is written as this, rate law is written as this, which one of the following statement is true. कौन सा स्टेटमेंट बेटा ट्रू है ये हमको बताना है, कौन सा स्टेटमेंट हमें ट्रू है ये हमें बताना है। देखो क्या बोल रहा है, the reaction is of second order. गलत बात, ऑर्डर क्या है बेटा, यहां देखो, यहां पे क्या है बेटा, वन है, यहां पे क्या है बेटा, हाफ है, और वन प्लस हाफ क्या होता है बेटा, वन प्लस हाफ क्या होता है बेटा, ऑर्डर कितना है, टू है, सॉरी वन प्लस हाफ, ऑर्डर कितना है बेटा, वन पॉइंट फाइव। तो पहला तो क्या हो गया, फॉल्स हो गया, पहला तो क्या हो गया, फॉल्स हो गया, ठीक है। Molecularity of the reaction is three by two, गलत बेटा, मॉलिक्यूलरिटी कभी भी फ्रैक्शन नहीं हो सकती, मॉलिक्यूलरिटी कभी भी फ्रैक्शन नहीं हो सकती है, ये भी फॉल्स है, ये भी फॉल्स है, ये भी फॉल्स है। Unit of K is second inverse, गलत बात, गलत बात। यूनिट का जनरल, जनरल फॉर्मूला बताओ बेटा, के की यूनिट का जनरल फॉर्मूला बताओ जरा ऑफ के, के का बेटा जनरल फॉर्मूला क्या था, के का जनरल फॉर्मूला क्या था, के का जनरल फॉर्मूला होता है मोल पर लीटर की पावर वन माइनस एन और सेकेंड इनवर्स, ये होता है, ये होता है। अब यहाँ पे एन की वैल्यू वन डालो, अगर आप फर्स्ट ऑर्डर लिखोगे, अगर आप एन की वैल्यू वन डालोगे, वन डालोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, one minus one, one minus one, तो क्या बन गया, जीरो। तो ये तो पूरा गायब हो गया, केवल बचा सेकेंड इनवर्स, केवल बचा सेकेंड इनवर्स, केवल बचा सेकेंड इनवर्स, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये भी गलत है, unit of K is second inverse, ये फॉल्स है, फर्स्ट ऑर्डर में होता है सेकेंड इनवर्स, ये फर्स्ट ऑर्डर थोड़ी ना, ये तो बेटा वन पॉइंट फाइव है, वन पॉइंट फाइव ऑर्डर है, तो ये भी गलत हो गया। Molecularity of the reaction is two, अब देखो मॉलिक्यूलरिटी कैसे निकालोगे, how to find molecularity, वही यहाँ पे देखो इक्वेशन देखो बेटा, मॉलिक्यूलरिटी कैसे निकालोगे, क्या एक एच टू का मॉलिक्यूल आया है, हाँ, एक बी आर टू का मॉलिक्यूल आया है, हाँ, तो कितने मॉलिक्यूल्स हैं, दो मॉलिक्यूल्स, तो मॉलिक्यूलरिटी कितनी हो गई बेटा, टू हो गई, बिल्कुल सही है। तो अगर आपको मॉलिक्यूलरिटी निकालनी है तो क्या करा करो, सिंपली स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट ऐड कर दिया करो। How to find molecularity ना, तो स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट ऐड कर दिया करो, स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट क्या कर दिया करो, ऐड कर दिया करो, स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट क्या कर दिया करो, ऐड कर दिया करो, ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है, ठीक है, चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलो। अच्छा अब आ जाओ जरा, ये लिखें, चलो ये बताओ बेटा, ये बताओ, in the following reaction how is the rate of appearance of underlined product related to the rate of disappearance of the underlined reactant. मतलब देखो Br माइनस की बात कर रहा है और Br2 की बात कर रहा है, लिखना जरा। फ्रैक्शन आया तो बेटा उसको पहले आप मल्टीप्लाई करके फ्रैक्शन हटाओगे, फ्रैक्शन कभी भी नहीं आएगी मॉलिक्यूलरिटी। एक बच्चा बोल रही है कि अगर फ्रैक्शन आया तो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, बेटा फ्रैक्शन आया तो आप लोग इसको पहले मल्टीप्लाई करोगे, इस इक्वेशन को इस तरीके से मल्टीप्लाई करोगे कि यहाँ पे फ्रैक्शन नहीं आए, ठीक है। मॉलिक्यूलरिटी बेटा फ्रैक्शन नहीं हो सकती है, याद रखिएगा। अब यहाँ पे देखो Br माइनस है और यहाँ पे Br2 है, तो यहाँ पे बेटा रेट कैसे लिखोगे, यहाँ पे बेटा रेट कैसे लिखोगे, रेट कैसे लिखोगे, रेट लिखोगे बेटा। अब देखो यहाँ पे ये कौन है बेटा, रिएक्टेंट है। रिएक्टेंट में आप लोग एक्स्ट्रा माइनस साइन लगाते हो, minus D B R minus upon D T. Stoichiometric coefficient कितना है बेटा, 5, तो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से क्या कर दो, डिवाइड कर दो। ओवरऑल रेट लिख रहे हैं, यहाँ पे क्या है B R two, B R two बेटा प्रोडक्ट है, तो plus D B R two upon D T, stoichiometric coefficient 3, उससे डिवाइड कर दो। अब तो कुछ नहीं, अब देख लो बेटा, 3 को यहां ले जाओ, 3 को यहां ले जाओ, तो ये क्या बन जाएगा बेटा, माइनस थ्री बाय फाइव हो जाएगा, माइनस थ्री बाय फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ रहा है बेटा, माइनस थ्री बाय फाइव। तो देखो ये आंसर है। देखो यहाँ पे बच्चे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे पॉजिटिव साइन है, आपका माइनस साइन आएगा, एक माइनस साइन ये दिख रहा है, ये माइनस साइन दिख रहा है, ये माइनस साइन दिख रहा है, इसको भूल मत जाना बेटा, गड़बड़ कर देगा। तो आपका जो आंसर है वो माइनस साइन वाला है, आपका जो आंसर है वो माइनस साइन वाला है, ठीक है। <clears throat> आया ना, बताइए बताइए, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। रेट ऑफ अपीयरेंस और रेट ऑफ डिसअपीयरेंस बोला है ना, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है बेटा, तो रेट ऑफ अपीयरेंस ही तो बताइए, minus D R by minus D B R minus by D T, D B R two by D, कुछ नहीं, ओवरऑल रेट लिख के भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आ जाओ, चलो ये करो, ये करिए बेटा, ये करिए। The plot of concentration of reactant versus time for a reaction is a straight line with negative slope, the reaction follows, the reaction follows. बताइए बेटा, बोल रहा है, बोल रहा है कि ये जो ग्राफ है, बोल रहा है ये जो ग्राफ है बेटा, कौन सा ग्राफ है, कौन सा ग्राफ है, एक है बेटा कॉन्सेंट्रेशन, एक है बेटा time. This is straight line with negative slope, straight line with negative slope. कौन सा ग्राफ आता था ये, हाँ शाबाश शाबाश। क्या इक्वेशन बनती थी? इक्वेशन बनती थी A T equals to A naught minus K T. Yes, straight line आता था इसमें बेटा। जो आपका, जो आपका वाई इंटरसेप्ट था ये ए नॉट था, जो स्लोप था बेटा वो माइनस के था। स्लोप क्या था? माइनस के, बिल्कुल सही आंसर बेटा जीरो ऑर्डर रिएक्शन। आंसर बेटा zero order reaction. Perfect perfect perfect. चलो ये करो। According to collision theory of reaction rates, the rate of reaction increases with the temperature due to rate बेटा टेम्परेचर के साथ क्यों इंक्रीज होती है? क्योंकि जब आप टेम्परेचर बढ़ाते हो तो जो मॉलिक्यूल्स है उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है। देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे, जैसे ही आप टेम्परेचर इंक्रीज करते हो तो जो काइनेटिक एनर्जी है वो इंक्रीज हो जाती है। काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होने का मतलब क्या? कोलिजन फ्रीक्वेंसी, कोलिजन फ्रीक्वेंसी क्या कर जाएगी बेटा? इंक्रीज कर जाएगी। मतलब ज्यादा कोलिजन होंगे, ज्यादा कोलिजन होंगे, ज्यादा कोलिजन होंगे तो एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे ग्रेटर नंबर ऑफ कोलिजन्स पहला answer, greater number of, greater number of collisions. ठीक है, ठीक है। वैसे बेटा थर्ड आंसर भी बिल्कुल सही है। देखिए बेटा वैसे थर्ड आंसर भी बिल्कुल सही है। क्या बोल रहा है? थर्ड आंसर भी बिल्कुल सही है ना, इसका थर्ड आंसर भी कर लो, greater number of molecules having activation energy, बिल्कुल सही है। जब आप टेम्परेचर बढ़ाते हो तो क्या होता है, देखो यहाँ पे सुनो, यहाँ पे सुनो बेटा, जैसे जो बच्चे थर्ड बोल रहे हैं वो भी बिल्कुल सही है। कैसे? क्या ग्राफ ऐसा होता था? क्या ग्राफ ऐसा होता था मुझे बताओ, क्या ग्राफ ऐसा होता था मुझे बताइए, ग्राफ ऐसा होता था? हाँ। अब क्या होता था, टेम्परेचर बढ़ाने पे ज्यादा मॉलिक्यूल एक्टिवेशन एनर्जी को क्रॉस करेंगे। ये बेटा पीक क्या है? ये पीक है एक्टिवेशन, ये है बेटा एक्टिवेशन वाला, है ना, दिस इज एक्टिवेशन। तो अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ज्यादा मॉलिक्यूल बेटा इस पीक को क्रॉस कर पाएंगे, ज्यादा मॉलिक्यूल इस पीक को क्रॉस कर पाएंगे, ज्यादा मॉलिक्यूल इस पीक को क्रॉस करेंगे तो ऑब्वियसली रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाएगी। हाँ जी सही है बेटा, सही है, थर्ड ऑप्शन भी करेक्ट है। आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। यस और नो बोलिए बेटा चैट सेक्शन में, यस और नो बोलिए बेटा चैट सेक्शन में। ठीक है, चलो आगे बढ़ते, आ जाओ, आ जाओ, चलो आ जाओ, चलो ये करो बेटा, ये करो। Very easy, very easy, simple application of formula. अगर फॉर्मूला याद है तो बेटा कर लोगे, अगर फॉर्मूला याद है तो बेटा कर लोगे। बताइए, बताइए बेटा, बताइए, आ जाओ।
आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आ जाओ। देखो क्या बोल रहा है, इक्वेशन दे दिए, हाँ, रेट दे दी है, हाँ। अब यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पे देखो क्या है, जीरो, मतलब जीरो ऑर्डर रिएक्शन, मतलब बेटा जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, जीरो ऑर्डर रिएक्शन है। तो बेटा हाफ लाइफ कैसे लिखते थे, जीरो ऑर्डर में बेटा हाफ लाइफ कैसे लिखते थे, हाफ लाइफ कैसे लिखते थे, T half is, T half is A naught upon two K, A naught upon two K. तो आंसर पहला ऑप्शन, आंसर पहला ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अच्छा टी कंप्लीशन याद है, जैसे T fifty percent, T half life को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, T fifty percent, A naught by two K. T hundred percent याद है बेटा, जीरो ऑर्डर रिएक्शन में क्या था, याद है? टी हंड्रेड परसेंट क्या होता है बेटा, simply A naught by K. This is your zero order reaction, this is your zero order reaction. ठीक है, ठीक है, चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े। हाँ जी, अब ये सवाल करो, ये सवाल करो, कैसे होगा, कैसे होगा, कैसे होगा, करना जरा सवाल। आपको बोल रहा है ये एक इक्वेशन है, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है के वन, ठीक है, ये भी एक इक्वेशन है, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है के टू, और आपको बोल रहा है इसका बताओ, आपको बोल रहा है इसका बताओ। यार, ठीक है, ठीक है, आ जाओ, इसका बोल रहा है आपको, इसका बोल रहा है आपको। चलो बताओ जरा, बताओ जरा। सबसे पहले तो क्या करो, यहाँ पे ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो बेटा, ध्यान से सुनो। कैसे करोगे यार इसको, हम्म, क्या करो, पहले तो बेटा इक्वेशंस को ऐड कर दो, दोनों इक्वेशन को ऐड कर दो, फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को ऐड कर दो। जैसे बेटा फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को ऐड करोगे तो यहां से NO और यहां से NO cancel हो जाएगा। हाँ, तो क्या जैसे ही आप वन और टू को ऐड करोगे तो क्या आपका ऐसा बन रहा है N2, हाँ जी, देखो यहां पे O2, यहां पे O2, तो क्या यहां पे टू ओ टू हो गया? हाँ जी सर। और यहां पे क्या आ गया बेटा टू एन ओ टू, यहां पे क्या आ गया बेटा टू एन ओ टू, सही है। हाँ, अब इक्वेशन आपने ऐड करी है तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होगा, मल्टीप्लाइड, ये हो गया के वन के टू, ये हो गया के वन के टू, ये हो गया के वन के टू, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अब देख यहाँ पे हमारा जो आप सबसे पहले तो देखो यहाँ पे जो NO2 का स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है कितना है, टू है। यहाँ पे NO2 का स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है, वन है। तो सबसे पहले तो इसको टू से डिवाइड करिए। सबसे पहले क्या करिए बेटा, इसको टू से डिवाइड करो। तो जैसे ही आप इसको टू से डिवाइड करोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, हाफ एन टू, प्लस इसको टू से डिवाइड करोगे तो केवल आएगा O2, और इसको जब टू से डिवाइड करोगे तो केवल आएगा NO2। अब हाफ से अगर मल्टीप्लाई करा है, हाफ से इसको मल्टीप्लाई करा है तो इसकी पावर क्या करेगा, हाफ से जाएगा, तो K1 K2 की पावर हाफ आ जाएगा। यही तो होता है बेटा, जिससे भी मल्टीप्लाई करते हो वो उसकी पावर में चले जाता है, जिससे भी मल्टीप्लाई करते हो वो उसकी पावर में चले जाता है, बिल्कुल। अब देख यहाँ पे ये NO2 product में हमको चाहिए कहाँ, रिएक्टेंट में, तो अब क्या कर दो, रिवर्स कर दो। रिवर्स करते से ही, रिवर्स करते से ही आपका आंसर आ जाएगा, और रिवर्स करने पे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या कर दो, रेसिप्रोकल, तो ये आ जाएगा one upon K one K two की पावर हाफ। तो आंसर क्या आ गया बेटा, थर्ड ऑप्शन। हाँ या ना, हाँ या ना बेटा, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, उल्टा कर देंगे बिल्कुल बेटा, रेसिप्रोकल हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा। बताइए बताइए, परफेक्ट। क्या हम आगे बढ़े, क्या हम आगे बढ़े, क्या हम आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। हाँ जी, अब ये करिए बेटा, ये करिए बेटा, ये करिए। The temperature dependence of rate constant K of a chemical reaction is, ठीक है, अरीनियस इक्वेशन लिख दी है, अरीनियस इक्वेशन लिख दी है। हाँ, अब देखो क्या बोल रहा है, अगर आपको एक्टिवेशन एनर्जी निकालनी है तो कैसे निकालते थे, ये चीज सिखाई है, ये चीज सिखाई है, क्या सिखाया है, यहाँ पे देख, यहाँ पे देख, ये पूरा आपको ग्राफ बना के दिखाया था, एल एन में भी बताया था और आप लोगों को लॉग में भी बताया था, लॉग में भी बताया था। क्या होगा यहाँ पे अगर मैं एल एन ले लेता हूं तो आपकी इक्वेशन क्या बनती थी, L N K equals to L N A minus E A upon R T, ये बनता था। और अगर लॉग ले लेते हो तो क्या बनता था, log K equals to log A minus E A upon two point three zero three R T. Graph किस किस के बीच में बनता था, ग्राफ किस किस के बीच में बनता था, देख लो बेटा, पूरी चीज रिवाइज करवा रहा हूं, यहाँ पे आ जाओ बेटा। ग्राफ कैसे बनता था, ध्यान है, ध्यान है या नहीं, ध्यान है या नहीं है, ध्यान है या नहीं है। यहाँ पे ग्राफ कैसे बनता था, ये बनता था बेटा एल एन के और वन बाय टी, ये बनता था लॉग के और वन बाय टी।
सही है। ये ग्राफ क्या बनता था, ये ग्राफ कुछ ऐसा बनता था, ये ग्राफ कुछ ऐसा बनता था, ठीक है। यहाँ पे जो y इंटरसेप्ट होता था, this is L N of A, slope होता था minus E A by R. ये ग्राफ भी ऐसा ही बनता था, नेचर सेम है दोनों का, नेचर सेम है दोनों का, लेकिन y इंटरसेप्ट क्या बनेगा, लॉग ए। Y इंटरसेप्ट क्या बनेगा बेटा, लॉग ए। स्लोप क्या बनेगा बेटा, minus E A upon two point three zero three R. सही है। तो आपको अगर एक्टिव, अगर आपको एक्टिवेशन एनर्जी निकालनी है, आपको देखो एक्टिवेशन एनर्जी निकालनी है ई, आपको एक्टिवेशन एनर्जी निकालनी है ई, तो ग्राफ बनाओ log K versus one by T या फिर L N one by T. तो यहाँ पे देखो ग्राफ किसका बनेगा, या फिर देखो ग्राफ किसका बनेगा, log K versus one by T. ये जरा डी ऑप्शन बताइए, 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 हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, बताओ। ये ध्यान देना बेटा, बहुत रिसेंटली पीवाईक्यूज में पूछा जा चुका है, बहुत रिसेंटली पीवाईक्यूज में पूछा है ये, है ना, बहुत रिसेंटली पीवाईक्यूज में पूछा है ये, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते, आगे बढ़ते, ये कर लोगे, ये आ जाओ, ये बताओ बेटा रेट कांस्टेंट किस पे डिपेंड करता है, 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 रेट कांस्टेंट किस पे डिपेंड करता है बेटा, टेम्परेचर पे। रेट कांस्टेंट किस पे डिपेंड करता है बेटा, टेम्परेचर पे, ठीक है, ध्यान रखना। और वो जो अरेनियस इक्वेशन है वही तो है बेटा, K equals to A into E की power minus E A upon R T. तो यहाँ पे देखो ये रेट कांस्टेंट है, किस पे डिपेंड कर रहा है, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, ठीक है, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। अब जरा ये करो, अब जरा ये करिए, आ जाओ बेटा ये करो, चलो ये करो। The rate constant for first order reaction is इतना, the time required to reduce to 2 gram of the reactant to 0.2। First order reaction क्या फॉर्मूला होता था फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का क्या फॉर्मूला होता है, T equals to 2.303 upon K log A naught upon A T. क्या ये फॉर्मूला होता है, क्या फर्स्ट ऑर्डर के लिए ये फॉर्मूला होता है? हाँ। अब यहां देखो 2.303, के की वैल्यू कितनी है 4.606 into ten to the power minus three log A naught. यहाँ पे देखो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन, अब देखो कौन, यहाँ पे वैसे हम लोग कॉन्सेंट्रेशन डालते हैं, यहाँ पे मास का रेशियो भी चल जाएगा, यहाँ पे मोल्स का रेशियो भी चल जाएगा, क्योंकि बाकी सारी चीजें क्या हो जाती है कैंसिल। तो इनिशियल कितना है 2, इनिशियल कितना है 2, फाइनल कितना है 0.2, 0.2। तो ये कितना बनेगा लॉग 10, लॉग 10, लॉग 10 कितना हो गया 1 हो गया, ठीक है। और काटा पीटी अगर हम करें, काटा पीटी अगर हम करें तो ये जाएगा बेटा 2 से 10 to the power minus three, minus three जाएगा ऊपर, तो यहाँ पे क्या बनेगा बेटा 10 to the power three by two, हजार बाय दो, पांच सौ। ये पी वाई क्यू है बेटा जो ले रखा है सामने, ये पी वाई क्यू है। चलिए आया ना, चलो। अरे सवाल से अब मुझे एक बात बताओ, चलो मुझे एक बात बताओ, कल के और आज के सेशन में कॉन्फिडेंस इंप्रूव हुआ है या नहीं हुआ है? कॉन्फिडेंस इंप्रूव हुआ है या नहीं हुआ है? हुआ है या नहीं हुआ है? हुआ है ना। कॉन्फिडेंस बहुत इंप्रूव होएगा बेटा। मुझे प-, आप लोग बेटा जिस भी लेवल पर हो, है ना, एक लौती चीज जो आपके नंबर 100 नंबर तक भी अभी बढ़ा सकती है वो है बेटा आप लोगों की क्वेश्चन प्रैक्टिस। मैं आपको वापस बोल रहा हूं, अगर थ्योरी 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 करते रहोगे तो फिर बेटा झांसे में रहते हो आप। आपको क्या लगता है कि यार सब चीज तो आती है, सर नंबर नहीं आ रहे, सर हमारे नंबर नहीं आ रहे, सर हमने पढ़ सब रखा है हमारे नंबर नहीं आ रहे। ये इशू आता है या नहीं आता है? ये इशू आता है या नहीं आता है? सर हमने पढ़ सब कुछ रखा है। बेटा पढ़ तो आपने पिछले साल भी रखा था। आप मुझे बताओ, आप मुझे बताओ, आजकल बेटा जिस हिसाब से आप लोगों की पढ़ाई चलती है ऑनलाइन, एंड तक बेटा एक एक दिन पहले तक हम लोग आप लोगों को करवाते रहते हैं। सिलेबस तो बेटा आप लोग हमेशा कर, करके जाते हो। जो बच्चा ड्रॉपर है वो पिछले साल भी सिलेबस उसका कंप्लीट था, हाँ, लेकिन कमी कहाँ थी? कमी थी क्वेश्चन प्रैक्टिस में, दूर हो रही है। कमी कहाँ थी बेटा? क्वेश्चन प्रैक्टिस में, दूर हो रही है। हो सकता है बेटा अगर यहाँ पे हम लोग सपोज करो, सपोज करो 100 सवाल करें, हो सकता है उसमें से सर आप मेरे से तो सर 50 ही बन रहे हैं, मेरे से 50 नहीं बन रहे, कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन जो 50 नहीं बन रहे एटलीस्ट मुझे ये तो पता चल रहा है कि उन्हें बनाते कैसे हैं, उसे सॉल्व कैसे करते हैं, क्या मेरा इंप्रूवमेंट हो रहा है, नेक्स्ट बार अगर सेम टाइप का सवाल आएगा तो मैं क्या कर पाऊंगा, neet के एग्जामिनेशन में अगर सेम तरीके का सवाल आएगा तो क्या मैं कर पाऊंगा। आंसर is yes. वहीं से ही बेटा आप लोगों की ऊपर की ट्रेजेक्टरी स्टार्ट हो गई, वहीं से बेटा ग्रोथ की ट्रेजेक्टरी स्टार्ट हो गई। समझे? समझे? तो सवाल करिए थोड़ा सा बेटा, अपने आप को उस जोन में डालो, सवाल करने वाले जोन में डालो, ठीक है, ठीक है। चलो सही है, चलो करो करो इसी बात पे, इसी बात पे करो। अभी तो आ रहा है बेटा जिद आ रहा है, जिद neet रेप्लिका कराऊंगा उसमें पूरे के पूरे सारे कंबाइंड सिलेबस, फुल सिलेबस, कहीं से भी बेटा सवाल आ रहे हैं, रैंडमली बेटा सवाल आ रहे हैं। अभी आ रहा है बेटा जिद, रुक जाओ बेटा, दो चार दिन रुक जाओ, जिद आ रहा है, एक बार प्रहार से थोड़ा सा फ्री हो जाऊं फिर जिद भी लेके आ रहा हूं, फिर देखो तुम, फिर देखो तुम, आ जाओ। नॉर्मेलिटी, ओ तेरी नॉर्मेलिटी, हम्म हाँ, अब यहाँ कैसे करोगे इसको, चलो इसको कैसे करोगे, अब यहाँ पे देखो इस सवाल को कैसे करोगे, इस सवाल को कैसे करोगे। देखो सबसे पहले सुनो ध्यान से, वो जो फॉर्मूले थे चार इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज, उसमें से क्या एक, एक देखो एक फॉर्मूला तो ये था जो कि आज हमने यूज भी करा, जो कि एक आज हमने यूज भी करा। क्या हमने यूज करा इसे? हाँ यूज करा या नहीं करा? बिल्कुल करा। अब पता है एक मजे की बात बताऊं आपको, ये मैंने बता रखा है, मैं वापस बता रहा हूं, ये जो percentage weight by weight into density होती है, ये क्या होता है? परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम। ये क्या होता है? Percentage weight by volume. तो मोलैरिटी का एक और फॉर्मूला क्या बनता है? Ten into percentage weight by volume upon molar mass solute. सही है। तो यहां पे देखो ten into percentage weight by volume कितना है? दस है। मोलर मास सल्यूट कितना है? H two S O four, तो 98। लेकिन ये क्या निकली है? This is molarity. Normality कैसे निकालोगे? नॉर्मेलिटी कैसे निकालोगे? Molarity into N factor. तो मोलैरिटी कितनी है? Ten into ten upon ninety eight into N factor. H two S O, H two S O four का एन फैक्टर कितना? Two. H two S O four का एन फैक्टर कितना? टू। अब यहां पे देखो जरा ध्यान से, यहां पे देखो टेन इंटू टेन, क्या ये हंड्रेड है? क्या ये हंड्रेड है? हाँ। तो मेरे भाई हंड्रेड अपॉन नाइनटी एट, क्या ये ऑलमोस्ट वन है? हंड्रेड अपॉन नाइनटी एट, क्या ये ऑलमोस्ट वन है? One into two two, one into two two. Answer बेटा फोर्थ ऑप्शन। हाँ या ना? हाँ या ना? सही है सर। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। चलो अब ये करो, अब देखो ये करो, क्या बोल रहा है? पी नॉट ए दे दिया है, पी नॉट बी दे दिया है। What is the mole fraction in vapour phase if B has mole fraction in solution 0.5। अब यहां पे देखो क्या दे दिया, यहां पे दे रखा है P naught A 108, P naught B 36, यहां पे एक्स बी की वैल्यू दे रखी है 0.5। सबसे पहले एक्स ए कितना होगा? 0.5, हाँ या ना? अगर एक 0.5 है तो दूसरा भी तो 0.5 होगा, क्योंकि एडिशन क्या होगा? 1 होगा। एक्स ए एक्स बी कितना होता है? 1 होता है। तो अगर एक 0.5 है तो दूसरा भी 0.5 है। अब पूछा क्या है? Mole fraction of A in vapour phase. क्या पूछा है? वाई ए पूछा है। क्या फॉर्मूला था?
अब बताना, यहाँ पे मैं फॉर्मूला लिखने वाला हूं, बताना मेरे को कितने बच्चों को ये फॉर्मूला याद है, कितने बच्चों का ये फॉर्मूला याद है। वाई ए क्या होता है? P naught A X A upon P naught A X A. कितनों को याद है ये फॉर्मूला? कितनों को याद है ये फॉर्मूला? अब पी नॉट ए कितना है? 108 into zero point five upon one zero eight into zero point five, याद है? Thirty six into zero point five. Formula ही नहीं याद है तो बेटा कैसे करेंगे सवाल? एक सौ आठ इंटू जीरो पॉइंट फाइव कितना होगा बेटा? Fifty four, fifty four plus thirty six into zero point five ये कितना होगा बेटा? अठारह। तो यहाँ पे कितना आ रहा है? फिफ्टी फोर, यहाँ पे कितना आ रहा है? एटीन टू सेवेंटी टू। तो यहाँ पे कितना बन रहा है बेटा ये? Fifty four upon seventy two, fifty four upon seventy two. देख लेना अब क्या आ रहा है फ्रैक्शन। देखा देखा लग रहा है, देखा तो है सर ये कोई फॉर्मूला सर, सर ये फॉर्मूला कहीं देखा तो है सर, है, लेकिन एग्जैक्टली क्या है सर ये याद नहीं आ रहा, एग्जैक्टली क्या है सर ये याद नहीं आ रहा है ना बेटा, है ना बेटा, देखा देखा है सर ये फॉर्मूला सर, है, है ना, देखे थे सर कहीं पे, है ना, कहीं जा रहा था, कहीं घूम रहा था तो देख लिए थे हम इसे। चलो ये बताओ, ये बताओ, चलो कोई नहीं, कोई नहीं बेटा, अभी भी समय है, अभी भी सुधर जा, अभी भी सुधर जा बेटा, अभी भी सिलेक्शन हो जाएगा, अभी भी बेटा आप लोगों के नंबर इंप्रूव हो सकते हैं, है ना, लेकिन पढ़ना पड़ेगा। आप लोगों को लगता होगा सर कोई ऐसी, ऐसा जादू बताओ ना सर, सर कोई ऐसी गोली दे दो सर, है सर कोई ऐसी गोली दे दो सर, सी सर 25 लाख एस्पिरेंट में से sir, sir last medical seat government वाली सर वो दे दो सर, वो भी चलेगा मेरे को, है ना, आपको लगता तो होगा ये सर लास्ट वाली दे दो सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है sir, please sir, please sir last वाली चलेगी, है, लेकिन करा दो सर, इसी बार करा दो सर, है ना बेटा, कोई गोली नहीं है यार, है ना, कोई गोली नहीं है बेटा, है ना <laughs> सर, कोई तो गोली होगी सर, सर मार्केट में देखो सर, प्लीज सर कोई तो गोली होगी सर। हम्म, आया ये करो, elevation in boiling point delta TB की वैल्यू कितनी है? डेल्टा टीबी की वैल्यू कितनी है? 0.52। मेरे को भी यही लगता था जब मैं प्रिपेयर करता था ना बेटा, तो मेरे को भी यही लगता था एक सीट यार, एक सीट ही तो मांग रहा हूं यार, ऊपर वाला इतना, इतना थोड़ी ना बेरहम होंगे, हैं, एक सीट तो दे ही देंगे यार मेरे को, एक सीट तो दे, एक सीट ही तो मांग रहा हूं जी भगवान जी, ऐसे क्या कर रहे हो भगवान जी। हम्म, हम्म हम्म अच्छा इसे, इसे इस सवाल को छोड़ो यार, इस सवाल को, इस सवाल को, इस सवाल में गड़बड़ है यार, ये फॉर्मूले में, इसमें गड़बड़ है, इसमें गड़बड़ है। चलो कर लेते हैं, है ना। मैं भी पहले बेटा बचपन में जब आप लोगों के, आप लोगों की एज का था ना, तो मैं भी ऐसे ही बोलता सर एक भगवान एक सेकंड। यहाँ देखो बेटा, यहाँ पे ये गड़बड़ है, यहाँ पे ये गड़बड़ है, यहाँ पे ये गड़बड़ है। जो फाइव पॉइंट टू दे रखा है ना, हंड्रेड ग्राम के लिए दे रखा है, आपको एक ग्राम के लिए निकालना है। तो के की वैल्यू आप लोग, के की वैल्यू आप लोग zero point zero five two use करिए, ठीक है, zero point zero five two use करो, ठीक है। चलो वैसे इसको छोड़ो यार, थोड़ा सा जेई लेवल का है, इसको छोड़ो आप लोग, है ना, इसको छोड़ो, इसको छोड़ रहे हैं, है ना। आप लोग चाहो तो कमेंट कर लेना बेटा जो आपका आंसर है, बाकी इसको रहने दो, आगे बढ़ते हैं अपन लोग, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो ये करो, ये करिए बेटा, ये करिए। हाँ कोई बात नहीं बेटा, छह सौ आ रहा है, छह हजार आ रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं, उस सवाल को छोड़ो, यहाँ पे आ जाओ। मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट के एफ की वैल्यू दे रखी है आपको, आपको क्या दे रखा है बेटा, के एफ की वैल्यू दे रखी है वन पॉइंट एट सिक्स, ठीक है। आपको क्या बोल रहा है, मोल्स भी दे रखे हैं, कितने दे रखे हैं, जीरो पॉइंट जीरो टू, ठीक है। और दे रखा है आपको hundred gram of water, hundred gram of water, ठीक है। तो मुझे बताओ क्या यहां से हम लोग मोलालिटी निकाल सकते हैं? मुझे बताइए क्या यहां से हम लोग मोलालिटी निकाल सकते हैं? कैसे? Moles upon weight of solvent. Weight of solvent कितना है, ग्राम में है सौ, तो हजार से मल्टीप्लाई कर दो, ये कितना आ रहा है? क्या मोलालिटी जीरो पॉइंट टू आ रही है? क्या मोलालिटी जीरो पॉइंट टू आ रही है? हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। अब क्या बोल रहा है, will produce a depression in freezing point. आपसे बोल रहा है डेल्टा टी एफ, क्या फॉर्मूला था? I am के एफ, ये फॉर्मूला था I am के एफ। आई की वैल्यू क्या लोगे बेटा, आई की वैल्यू क्या लोगे? यहाँ पे देखो यूरिया बोल रहा है, यूरिया बोल रहा है तो बेटा आई की वैल्यू कितनी, वन। यूरिया बोल रहा है तो बेटा आई की वैल्यू कितनी, वन। तो कुछ नहीं, यहाँ पे फॉर्मूले में डालो आई बेटा वन, मोलालिटी zero point two, K F कितना दे रखा है one point eight six, one point eight six. Solve करना है बेटा इसको, वन पॉइंट एट सिक्स को जीरो पॉइंट टू से मल्टीप्लाई करो, वन पॉइंट एट सिक्स को जीरो पॉइंट टू से मल्टीप्लाई करो, one eighty six into two करो ना यार, वन एट्टी सिक्स करो ना यार, वन एट्टी सिक्स, one eighty six, यहाँ पे कितना आएगा टू, एक कैरी, सोलह सात थ्री, है ना। तो यहाँ पे कितना बनेगा बेटा ये zero point three seven two, zero point three seven two. Answer बेटा सेकंड ऑप्शन। इजी और नॉट, इजी और नॉट, इजी और नॉट, इजी है या नहीं है मुझे बताइए, बताइए बताइए बताइए, सही है?
सही है, सही है। चलो ये करो, ये करो। अब देखो सारे सवाल अब आप एक तरीके से रिपीट भी होंगे, जब इतने सवाल कर लेते हो तो बहुत सारी चीजें रिपीट होना स्टार्ट हो जाती है। अब देखो जब रिपीट हो रही है चीजें तो देखो कितनी जल्दी करोगे आप, फटाफट फटाफट से। अब थोड़ी सी बेटा स्पीड बढ़ाते हैं, थोड़ी सी बेटा स्पीड बढ़ाते हैं, राजधानी चलाते हैं, ठीक है। Which salt show maximum osmotic pressure, जो ऑस्मोटिक प्रेशर है that is directly proportional to I. अब यहाँ पे देखो आई, यहाँ पे कैसे टूटेगा बेटा, ये Ag प्लस में NO3 माइनस में, आई की वैल्यू कितनी बेटा 2, Na2SO4 कैसे टूटेगा, 2Na प्लस और सल्फेट, तो आई की वैल्यू कितनी बेटा तीन, तीन आयन बन रहे हैं। यहाँ पे देखो बेटा तीन अमोनियम एक फॉस्फेट, तो यहाँ पे आई की वैल्यू कितनी बेटा चार। MgCl2 एक magnesium plus two, two Cl minus, I की वैल्यू कितना बेटा तीन, तो answer third option, answer third option. थोड़ा सा बेटा हम लोग तेज चलेंगे अब यहाँ पे, चलिए बेटा। Which aqueous solution has minimum freezing point, minimum freezing point किसका होगा बेटा, मिनिमम फ्रीजिंग पॉइंट किसका होगा। एक बात सुन लीजिएगा बेटा, एक बात सुन लीजिएगा, यहाँ पे जैसे जैसे डेल्टा टीएफ बढ़ता है, डेल्टा टीएफ क्या होता है, depression in freezing point, freezing point का डिप्रेशन अगर कम होता जाए, मतलब बढ़ता जाएगा, डिप्रेशन मतलब अगर फ्रीजिंग पॉइंट का डिप्रेशन ज्यादा होता जाएगा, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट अगर इंक्रीज करेगा, तो यहां पे जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। फ्रीजिंग पॉइंट नीचे जाता जाएगा, नीचे जाता जाएगा, नीचे जाता जाएगा। क्यों? क्योंकि डिप्रेशन बढ़े जा रहा है, डिप्रेशन बढ़े जा रहा है। डिप्रेशन अगर बढ़ते जाएगा तो फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। तो मिनिमम फ्रीजिंग पॉइंट बोल रहा है, है ना। तो मिनिमम फ्रीजिंग पॉइंट कहां आएगा, जहां पे आपका depression in freezing point maximum होगा। अब यहां देखो बेटा, अब यहां देखो बेटा, डेल्टा टीएफ का क्या फॉर्मूला होता है, I M K F, I M K F. तो कुछ नहीं, आप लोग क्या करो, क्या होता है बेटा, आई एम के एफ, तो I into M, K F तो कांस्टेंट है, आई इंटू एम का प्रोडक्ट मैक्सिमम कर दो, आई इंटू एम का प्रोडक्ट मैक्सिमम कर दो। यहाँ पे देखो आई कितना होगा, टू, एन ए प्लस और सी एल माइनस, तो यहाँ पे आएगा two into zero point zero one. ये ये कैसे टूटेगा बेटा, अल्कोहल है, कैसे टूटेगा, ये टूटेगा C two H five O minus और एच प्लस। तो यहां पे भी आई कितना है बेटा, टू है, तो two into zero point zero zero five. M G I two, M G I two कैसे टूटेगा बेटा, M G plus two plus two I minus, I की वैल्यू कितनी है तीन, तो three into zero point zero zero five. M G S O four ये कैसे टूटेगा, M G plus two plus S O four two minus, तो ये आएगा two into zero point zero zero five. Maximum value किसकी आ रही है, सत्यवचन मैक्सिमम वैल्यू किसकी आ रही है? पहले वाले की, ये मैक्सिमम है, तो यहाँ पे डिप्रेशन सबसे ज्यादा है। क्या ये बात समझ में आई है? मुझे बताओ, मुझे बताओ, क्या ये बात समझ में आई है? जितना ज्यादा डिप्रेशन होगा, डिप्रेशन ज्यादा का मतलब क्या है? यहाँ पे देखो, जैसे सपोज करो ये आप लोगों का जीरो डिग्री सेल्सियस है, सपोज करो ये जीरो डिग्री सेल्सियस है, ठीक है, एक डिप्रेशन है यहां पे, ठीक है, और एक डिप्रेशन है यहां पे। तो भाई अगर आप फ्रीजिंग पॉइंट देखो तो फ्रीजिंग पॉइंट यहां पे है एक पे, एक डिप्रेशन है यहाँ पे तो यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट है, और एक डिप्रेशन है यहाँ पे तो यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट है। तो क्या ये फ्रीजिंग पॉइंट नीचे नहीं है? ये फ्रीजिंग पॉइंट नीचे नहीं है, हाँ, तो ये फ्रीजिंग पॉइंट कम नहीं आ रहा। अगर डिप्रेशन ज्यादा है, ज्यादा नीचे गए हो तो फ्रीजिंग पॉइंट क्या आएगा? मिनिमम आएगा। तो अगर फ्रीजिंग पॉइंट मिनिमम है तो डिप्रेशन क्या होगा? मैक्सिमम होगा। एक बच्चा बोल रहा है कि सर फॉर्मूले में, फॉर्मूले में तो मोलैलिटी होती है, सवाल में तो सर हमें मोलैरिटी दे रखी है, तो क्या करना है? कुछ नहीं करना है, मोलैरिटी और मोलैलिटी को एक ही बात माननी है। यहाँ पे मोलैरिटी दे रखा है ना, एक ही बात है बेटा, मोलैरिटी हो मोलैलिटी हो, एक ही बात है, एक ही बात है, ठीक है। बहुत ज्यादा कोई डिफरेंस सेंटी नहीं होना है, बहुत ज्यादा सेंटी नहीं होना है, ठीक है जी। आगे बढ़े, आगे बढ़े। इतना सेंटी नहीं होना है बेटा जीवन में, इतना सेंटी नहीं होना है, है ना। मोलैरिटी दे रखी है, उससे भी सवाल बन जाएगा, उससे भी सवाल बन जाएगा। हम्म, पूछा तो मिनिमम है बेटा, मिनिमम फ्रीजिंग पॉइंट पूछा है भाई, यही तो बोल रहा हूं। अगर फ्रीजिंग पॉइंट मिनिमम है तो डिप्रेशन क्या होगा? मैक्सिमम। यहाँ पे देख, ये केस समझाया, यहाँ देखो ना बेटा, ये फ्रीजिंग पॉइंट आपका वन है, ये फ्रीजिंग पॉइंट आपका टू है, तो छोटी वैल्यू किसकी है? टू की है। क्यों? क्योंकि ये ज्यादा नीचे है जीरो डिग्री सेल्सियस से, तो टू फ्रीजिंग पॉइंट मिनिमम है। मिनिमम है तो डिप्रेशन क्या है? मैक्सिमम, ज्यादा नीचे आए हो, ज्यादा नीचे आए हो, ठीक है। चलो ये करो, Van't Hoff factor for a dilute solution of strong electrolyte of barium hydroxide, barium hydroxide, barium hydroxide, barium hydroxide. तो कैसे बेरियम हाइड्रोक्साइड कैसे टूटेगा बेटा? बेरियम हाइड्रोक्साइड कैसे टूटेगा बेटा? ये टूटेगा barium plus two plus two O H minus ion. तो यहाँ पे देखो एक ये, दो ये, तो वैल्यू कितनी आ गई बेटा? तीन। तो आई की वैल्यू कितनी बेटा? तीन। आई की वैल्यू कितनी बेटा? तीन। आई की वैल्यू कितनी बेटा? तीन। ठीक है, ठीक है, चलो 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 आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब ये करो जरा, ये करो जरा, ये करो, ये करो, ये करो।
पीवाईक्यू है बेटा, ये भी पीवाईक्यू है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, मैं हीरो हीरा लाल, जल्दी करेंगे बेटा। बताइए बताइए क्या बोल रहा है। The relationship between osmotic pressure, ठीक है, when 10 gram of glucose, 10 gram of urea, 10 gram of sucrose are dissolved in 250 ml of water, ठीक है। ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है सर? ऑस्मोटिक प्रेशर होता है I into C R T. I तो सबका सेम है, आई तो सबका सेम है, क्यों? ग्लूकोज है, यूरिया है, सुक्रोज है, आई तो सबका सेम है, ठीक है सर, ठीक है सर, आई सेम है, हाँ, आर सेम है, कांस्टेंट है, टेम्परेचर सेम है, तो क्या मैं ये बोल सकता हूं osmotic pressure is directly proportional to concentration, directly proportional to concentration? हाँ, कॉन्सेंट्रेशन में आप लोग क्या लेते हो? मोलारिटी। तो यहाँ पे जो ऑस्मोटिक प्रेशर है that is directly proportional to moles upon volume. सही बात है, सही बात है। वॉल्यूम भी कांस्टेंट है 250 एमएल, तो osmotic pressure is directly proportional to moles, ठीक है। तो osmotic pressure is directly proportional to moles, osmotic pressure is directly proportional to moles. अब मोल्स निकाल दो बेटा, मोल्स निकाल दो। यूरिया दे रखा है 10 ग्राम, तो मोल्स कितने हो गए बेटा? दस बाय सिक्सटी, दस बाय सिक्सटी, ठीक है। और कितना दे रखा है बेटा? ग्लूकोज दे रखा है 10 ग्राम, ठीक है, तो ये है आपका दस बाय वन एट्टी। सुक्रोज दे रखा है बेटा, तो मोल्स हो गए टेन अपॉन सुक्रोज है तो थ्री फोर्टी टू, सही है, मोल्स निकाल दिए। यूरिया का देखो प्रेशर क्या बोला है, यूरिया का प्रेशर बोला है बेटा आपका P2, तो this is your P2, glucose का P1, this is your P3। अब सबसे बड़ी वैल्यू कौन सी है? क्या सबसे ज्यादा मोल्स ये हैं? डिनोमिनेटर छोटा है ना, न्यूमरेटर तो सबका 10 है, डिनोमिनेटर कितना है बेटा? 60 है, तो सबसे छोटा डिनोमिनेटर ये है। डिनोमिनेटर छोटा है तो ये मोल्स ज्यादा है, मोल्स ज्यादा है तो प्रेशर भी ज्यादा है, तो P2 सबसे आगे, देन आपका P1 और सबसे कम बेटा P3 सुक्रोज वाला। यहाँ पे मोल सबसे कम है और मोल्स कम है तो ऑस्मोटिक प्रेशर भी कम है, तो 213, 213 आंसर बेटा सेकंड ऑप्शन। बताइए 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 बताइए, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना? इजी, इजी और नॉट, इजी और नॉट, इजी और नॉट, इजी और नॉट? बताओ जी, बताओ जी, आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा, आगे बढ़े, आगे बढ़े, ठीक है, चलो चलो ये बताओ। हाँ जी चलो <clears throat> करिए सवाल, करिए बेटा, सवाल करिए, सवाल करिए, सवाल करिए, सवाल करिए, सवाल करिए। कॉन्फिडेंस तो जबरदस्त हाई हो गया होगा, इतने सवाल कर लिए Physical Chemistry से जो डर लगता है सर, Physical Chemistry से तो बहुत डर लगता है सर, Physical Chemistry से तो सवाल ही नहीं बनते हैं, बड़ा इतने सवाल कर लिए हैं दो दिन में कि शानदार कॉन्फिडेंस आ गया होगा, शानदार कॉन्फिडेंस आ गया। देखो क्या बोल रहा है, बोल रहा है it takes 40 minutes for 50% decomposition of a substance, ठीक है। अब when the quantity is reduced to half it takes 20 minutes, बिल्कुल सही बात है। तो पहले हाफ लाइफ कितनी थी बेटा, पहले हाफ लाइफ कितनी थी, 40 मिनट्स, है ना। 50% डिकम्पोजिशन का मतलब क्या है, हाफ लाइफ है। हाँ जी सर। अब आपने कॉन्सेंट्रेशन आधी कर दी तो बेटा जो नई हाफ लाइफ आई वो कितनी आई बेटा, 20 मिनट। तो मुझे ये बताओ क्या आपकी हाफ लाइफ भी हाफ हो गई है, क्या हाफ लाइफ भी हाफ हो गई है? तो क्या ये देख पा रहे हो आप, क्या ये देख पा रहे हो, T half life is directly proportional to A naught, T half life is directly proportional to A naught, T half life is directly proportional to A naught. क्यों? क्योंकि अगर आपने सब्सटेंस की क्वांटिटी हाफ करी तो हाफ लाइफ भी क्या हो गई, हाफ हो गई। 40 की क्या हो गई, 20 हो गई। तो ये कहां होता था बेटा, जीरो ऑर्डर में। कहां होता था बेटा, जीरो ऑर्डर में, है ना। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कहां होती थी बेटा, जीरो ऑर्डर में। ठीक है, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। चलो ये करो अब, very easy, again very easy. For the two equations at same temperature, K1 बहुत बड़ा है, क्या है बेटा, K1 is greater than K2, K1 is greater than K2. How are their activation energies E1 and E2 related? अब अगर K1 बड़ा है, हमेशा ध्यान रखना जो रेट होती है that is directly proportional to K, rate is directly proportional to K, rate is directly proportional to K। तो अगर K1 बड़ा है तो सीधी सीधी बात है इसकी रेट भी बड़ी होगी सेकंड से। R1 बड़ा है, रेट बड़ी होगी पहले की, और रेट बड़ी होने का मतलब क्या है, एक्टिवेशन एनर्जी कम होना। यहां से क्या बोल सकते हो, एक्टिवेशन एनर्जी कम है 1 की एज कंपेयर टू 2। तो answer is your third option. अबे थर्ड ऑप्शन आंसर रहेगा। एक्टिवेशन एनर्जी क्या होती है, यहां देखो, चलो इसका आंसर बताओ, यहां देखो बेटा, मुझे बताओ, यहां देखो बेटा, यहां देखो, यहां देखो, कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, है ना, मुझे पता है बेटा आप लोगों की हालत बुरी है, मुझे पता है बेटा आपकी हालत बुरी है। यहाँ पे देखो बेटा, ये एक ग्राफ है, ठीक है, सपोज करो एक ये ग्राफ है, ठीक है, दिस इज योर 1, ठीक है, और सपोज करो बेटा दूसरी ये ग्राफ, दूसरा ये ग्राफ। मुझे बताइए अगर मैं रेट कंपेयर करूं, अगर मैं रेट कंपेयर करूं तो किसकी ज्यादा है, मुझे बताओ रेट बताओ मुझे, ग्राफ बनाया बेटा मैंने, ग्राफ बनाया बेटा मैंने, बताना जरा, बताओ जरा, बताओ जरा, रेट किसकी ज्यादा है? रेट है बेटा टू की ज्यादा, रेट इज टू की ज्यादा है वन से। क्यों? क्योंकि ये जो पीक है, ये जो पीक है ये टू में बेटा कम है, तो एक्टिवेशन एनर्जी टू की कम है। एक्टिवेशन एनर्जी कम होने का मतलब क्या है? ज्यादा मॉलिक्यूल बेटा क्रॉस कर लेंगे, ज्यादा मॉलिक्यूल बेटा इस पीक तक पहुंच जाएंगे, ज्यादा मॉलिक्यूल अगर इस पीक तक पहुंच जाएंगे तो आप लोगों का ज्यादा कन्वर्जन हो जाएगा, है ना। तो आप लोगों का एक्टिवेशन एनर्जी, और अगर इधर ही मैं आपसे पूछूं एक्टिवेशन एनर्जी, तो आप लोगों को दिख रहा है टू की कम है एज कंपेयर टू वन। टू का पीक नीचे है ना और वन ऊपर है बेटा, टू का पीक नीचे है तो टू की एक्टिवेशन एनर्जी कम है, वन की ज्यादा है। सही है, सही है, सही है। तो एक्टिवेशन एनर्जी और रेट इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो अगर रेट वन की ज्यादा है, क्यों? क्योंकि के वन ज्यादा है, तो रेट अगर वन की ज्यादा है तो एक्टिवेशन एनर्जी टू की ज्यादा होगी। क्या ये चीज समझ में आ गई है? थम्स अप दीजिए। क्या ये चीज समझ में आ गई है? बताइए, सवाल समझ में आया है? सवाल समझ में आया है? बताओ। Perfect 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 perfect. चलो अब ये करो, जीरो ऑर्डर के लिए आ जाओ जरा, जीरो ऑर्डर के लिए, जीरो ऑर्डर के लिए, जीरो ऑर्डर के लिए करिए, करिए बेटा, आ जाओ। जीरो ऑर्डर के लिए, जीरो ऑर्डर के लिए ये वाला जो ए वाला ग्राफ है ये परफेक्ट है, बिल्कुल सही है ए वाला ग्राफ। रेट क्या होती है बेटा? कांस्टेंट होती है। तो देखो रेट बेटा कांस्टेंट है तो ए बिल्कुल सही है, ए बिल्कुल सही है। बी, बी भी बिल्कुल सही है। कैसे, क्या था इक्वेशन, क्या थी? A T equals to A naught minus K T. तो यहाँ पे देखो वाई इंटरसेप्ट क्या है? ए नॉट, स्लोप क्या है? माइनस के, तो ये भी बिल्कुल बेटा सही है, बी ए भी बिल्कुल सही है। यहाँ पे देखो बेटा हाफ लाइफ, हाफ लाइफ बेटा, हाफ लाइफ, हाफ लाइफ क्या होती है बेटा? जीरो ऑर्डर के लिए T half life is equal to A naught upon two K, A naught upon two K. तो स्लोप कितना हो गया? वन बाय टू के, है ना। ये देखो ए नॉट से क्या मल्टीप्लाइड है? वन अपॉन टू के, तो स्लोप हो गया वन बाय टू के, तो ये भी सही है। आंसर डी ऑप्शन, सारे सही हैं, सारे सही हैं, सारे सही हैं। ये बेटा याद रख लेना, तीनों ग्राफ याद रखना, ग्राफिकल सवाल आएगा बेटा 2024 का सवाल, जो पढ़ाया बेटा वही आया, जो पढ़ाया वही आया, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे चले बेटा, ये कर लोगे, चलो यही करो, चलो ये करो, आ जाओ, चलो आ जाओ, चलो करिए। देखो क्या बोल रहा है, इक्वेशन दे दी है। इक्वेशन क्या दी है, इक्वेशन क्या दी है, इक्वेशन दी है two S O two plus O two will give you two S O three. ये इक्वेशन दे दी है। हाँ जी सर, हाँ जी सर। अब देख यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहा है rate of formation of SO three, rate of formation of SO three कितना है, हंड्रेड ग्राम पर मिनट, ठीक है। SO3 की रेट ऑफ फॉर्मेशन ये है। अब देख क्या बोल रहा है सवाल, देखो, hence rate of disappearance of O2। अब सुनो ध्यान से, सुनो ध्यान से, अगर यहां पे दो मोल बन रहे हैं, स्टोशियोमेट्री का सवाल है ये, अगर यहां पे दो मोल बन रहे हैं तो ऑक्सीजन के कितने कंज्यूम हो रहे हैं, एक मोल कंज्यूम हो रहे हैं। हाँ, अगर यहां पे 100 ग्राम बन रहा है प्रति मिनट तो ऑक्सीजन का कितना कंज्यूम होगा, आधा। ऑक्सीजन का कितना कंज्यूम होगा, आधा, 500 ग्राम प्रति मिनट। अरे हाँ या ना, अगर यहाँ पे डबल है तो यहाँ पे वन है ना, हाँ, तो यहाँ पे 100 है तो यहाँ पे कितना होगा, 50 होगा, 50 होगा। SO2 के बारे में बताओ, SO2 के बारे में बताओ। देख अगर यहाँ पे डबल है तो यहाँ पे भी क्या है, डबल है, तो यहाँ पे अगर 100 है तो SO2 में भी क्या होगा, 100 होगा। SO2 का पूछता तो 100 होता, आपसे ऑक्सीजन का पूछा है तो आंसर इज पहला ऑप्शन। याद रहेगा, याद रहेगा, याद रहेगा, याद रहेगा भाई। ए भाई जरा देख के चलो, आगे भी नहीं पीछे भी, दाएं भी नहीं बाएं भी, ऊपर ही नहीं नीचे भी। ए भाई, ए भाई, ए भाई, ए भाई, ए भाई, ए भाई, ए भाई। चलो ये देखो, आ जाओ, ये करो। The correct expression for the rate constant for reactions of a zero order. Zero order के लिए क्या रिएक्शन थी? जीरो ऑर्डर के लिए क्या रिएक्शन थी? जीरो ऑर्डर के लिए क्या रिएक्शन थी? A T equals to A naught minus K T, ये थी, ये थी। अब जरा सेकंड और थर्ड ऑप्शन में कंज्यूम कंफ्यूज हो रहे हैं, सेकंड और थर्ड ऑप्शन में कंफ्यूज हो रहे हैं, आंसर क्या होगा? जरा सेकंड ऑप्शन को सॉल्व करना, सेकंड ऑप्शन को सॉल्व करना। इस टी को क्या करो, यहां ले जाओ, इस टी को क्या करो, यहां ले जाओ। तो इस टी को अगर यहां ले जाओगे, इस टी को यहां ले जाओगे तो ये बन जाएगा K T equals to A naught minus A. और इसको अरेंज करो, इस ए को यहां ले जाओ, के टी को यहां ले जाओ, तो ऐसा लिखोगे A equals to A naught minus K T. बन गया, बन गया, बन गया सेकंड ऑप्शन आंसर।
देखो मेरी बात सुनो, ये तो बिल्कुल फर्जी है, ये तो बिल्कुल फर्जी है, जीरो ऑर्डर में नहीं आता लॉग वॉग। लॉग वॉग कहाँ आता था? फर्स्ट ऑर्डर में। लॉग वॉग कहाँ आता था बेटा? फर्स्ट ऑर्डर में। जीरो ऑर्डर में नहीं आता, जीरो ऑर्डर में तो बेटा लीनियर इक्वेशन होती है। ये तो बिल्कुल बिल्कुल गलत था, ठीक है। ये पहला वाला भी गलत था, ये पहला वाला भी गलत था। तो कंफ्यूजन कहाँ था? बी और सी में, है ना, बी सी में कंफ्यूजन था, ठीक है। तो यहां पे बेटा सी ऑप्शन को अगर लेके चलते हैं, चलो सी को भी लेके चल लेते हैं। सी को भी अगर मैं लेके चलता तो इस टी को मैं यहां ले जाऊं, तो अगर सी को मैं लेके चलता तो यहां पे बनता बेटा K T equals to A minus A naught, ठीक है। और अगर मैं इसको अरेंज करता तो यहाँ पे क्या आता बेटा, A equals to A naught plus K T आता, जो कि नहीं बन रहा ना, A naught minus K T होना चाहिए, ठीक है, A naught minus K T होना चाहिए, तो ये नहीं बनेगा, ठीक है, इसलिए बेटा सेकंड ऑप्शन, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब क्या करें बेटा, ऑप्शन है, ऑप्शन है बेटा, वो ज्यादा दिमाग नहीं चला सर आप अच्छा, अरे बेटा इंजीनियर हैं हम, हम इंजीनियर हैं बेटा <laughs> आ जाओ, ठीक है। वो तो यार फिल्टर लग जाता है बेटा, फिल्टर लगा हुआ है, जब से ऑनलाइन में आया तब से बेटा फिल्टर लगा हुआ है, तीन साल से बेटा फिल्टर लगा के पढ़ा रहे हैं, ठीक है। एक बार बेटा ये फिल्टर हट जाने दो, फिर देखो तुम, फिर कोई करे स्पैम, फिर बताऊं बेटा उसे। Activation energy for the forward reaction is इतना, ठीक है, मतलब एक्टिवेशन एनर्जी फॉरवर्ड की कितनी दे रखी है, कितनी दे रखी है, अस्सी दे रखी है, ठीक है। डेल्टा एच कितना दे रखा है, माइनस ट्वेंटी दे रखा है। देखो डेल्टा एच के बाबू दो फॉर्मूले, डेल्टा एच के बाबू कितने फॉर्मूले, डेल्टा एच के फॉर्मूले कितने बेटा, दो। तो delta H is EP minus E R, एक तो ये होता है। दूसरा फॉर्मूला क्या होता है, activation energy forward minus activation energy backward, ठीक है। तो डेल्टा एच कितना है बेटा, माइनस ट्वेंटी, फॉरवर्ड कितना है एट्टी, बैकवर्ड आपसे पूछा है, कुछ नहीं, बैकवर्ड वहां ले जाओ और इस माइनस ट्वेंटी को यहां ले जाओ, तो बैकवर्ड कितना आ गया बेटा, एट्टी प्लस ट्वेंटी कितना आ गया बेटा, सौ, सौ। आंसर बेटा सेकंड ऑप्शन, आंसर बेटा सेकंड ऑप्शन, ठीक है या नहीं है, ठीक है या नहीं है, ठीक है या नहीं है, हाँ बेटा, हाँ बेटा बिल्कुल सही है, ये कर लो यार अब इस तरीके के साथ। अच्छा चलो ये बताओ, आज के सवाल में आया, आज के ही सवाल में ये आया था, अब देखें कितने बच्चों को याद है। देखो बात यही है, इसीलिए आपको इतनी प्रैक्टिस करवा रहे हैं।
कि जो देखे हुए सवाल हैं एटलीस्ट हम वो सही कर लें, है ना। जो मैं तभी बता रहा हूं बेटा आपको, मैं इतनी प्रैक्टिस करवा दूंगा कि neet में आपको मेजॉरिटी क्वेश्चन देखे देखे लगेंगे। 50 में से एटलीस्ट 40 क्वेश्चन तो बेटा देखे देखे लगेंगे। वैल्यू अलग आएगी बेटा, वैल्यू तो सेम नहीं आती है, वैल्यू थोड़ी ना सेम आ जाती है, लेकिन आपको, आपको आइडिया रहेगा कि किस तरीके से उस क्वेश्चन को अप्रोच करना है। तभी बेटा क्वेश्चन प्रैक्टिस में लगे रहेंगे पूरे महीने। बेटा आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाता हूँ, थ्योरी भी करवाऊंगा। अभी बेटा थ्योरी के भी सेशन आने वाले हैं, लेकिन क्वेश्चन प्रैक्टिस भी हम लोग करते रहेंगे, साथ साथ चलेंगी चीजें बेटा, साथ साथ चलेंगे। अब देखो स्लोप की बात कर रहा है, किसकी, L N K versus one by T. अब देखो क्या ये बना था, L N K equals to L N A minus E A upon R T. तो स्लोप क्या है, देखो यहां पे, यहां पे देखो ये जो एल एन के है, this is your Y intercept, L N A. Slope क्या है, minus E A by R. Slope क्या है बेटा, minus E A upon R. तो यहां पे कितना है बेटा, ए ऑप्शन, ए ऑप्शन। अभी तो बताया था। और वहीं अगर लॉग में होता, वही अगर लॉग में होता तो क्या बन जाता बेटा, log K equals to log A minus E A upon two point three zero three R T. सही है, सही है। क्या ये सवाल कर लेंगे हम? और जिसने बेटा माइनस साइन नहीं लगाया ना, वो बेटा भूल जाओ, माइनस साइन है बेटा, थर्ड ऑप्शन नहीं है आंसर आपका, फर्स्ट ऑप्शन है। कर लेंगे क्या हम ये सवाल? क्या कर लेंगे हम ये सवाल? कर लेंगे सर, कर लेंगे सर, कर लेंगे सर। चलो ये करो, ये करिए, चलो आ जाओ, चलो ये करो, ये करो, ये करो बेटा, ये करो। A cell represented above should have EMF, positive, negative, zero or cannot be predicted. Sir, cannot be predicted, sir. अरे sir, none of these, sir, none of these, sir, cannot be predict, sir. We cannot predict anything, sir. We are not astrologer, sir. Sir, हम कोई सर भविष्यवाणी थोड़ी ना कर सकते हैं sir. Cannot predict, sir, cannot predict, sir. यही आंसर होना चाहिए सर, यही आंसर होना चाहिए। Please sir, please sir, cannot predict sir, यही आंसर होना चाहिए, है ना बेटा। क्या है ये? यहां पे देखो बेटा, कॉपर का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन, जीरो से जा रहा है प्लस टू, कॉपर का हो रहा है ऑक्सीडेशन। जिंक का क्या हो रहा है, रिडक्शन। जिंक का क्या हो रहा है, रिडक्शन। तो ये तो अपोजिट, आपको डैनियल सेल पढ़ाया था इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में, डैनियल सेल पढ़ाया था आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में, हाँ। तो डैनियल सेल में बेटा जिंक का क्या होता था बेटा, ऑक्सीडेशन। कॉपर का क्या होता था बेटा, रिडक्शन। लेकिन यहां तो उल्टा कर रखा है, जो डैनियल सेल है इसका ई कितना आता था? 1.1 वोल्ट। तो जहां पे जिंक ऑक्सीडाइज होना चाहिए तो उसका ई सेल क्या होता है? पॉजिटिव होता है, अच्छी बात होती है। लेकिन ये तो उल्टा कर रखा है, जिंक को रिड्यूस कर रखा है, कॉपर को ऑक्सीडाइज कर रखा है, उल्टा है, तो वैल्यू क्या आएगी? नेगेटिव। नेगेटिव का मतलब क्या मुझे बताओ, अगर नेगेटिव आ रही है वैल्यू तो क्या रिएक्शन पॉसिबल है? हम्म हम्म अगर ई नॉट नेगेटिव आ रहा है, अगर ई नॉट नेगेटिव आ रहा है तो इसका मतलब क्या? Delta G is greater than zero, इसका मतलब नॉन स्पॉन्टेनियस। ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है बेटा, ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। ई नॉट सेल क्या होनी चाहिए? ई नॉट सेल अगर पॉजिटिव होता है तो रिएक्शन पॉसिबल होती है, स्पॉन्टेनियस होता है। ठीक है, ठीक है, चलो अब इसी बात पे ये करो। अब देखो ऐसे तरीके के सवाल करे हैं या नहीं करे हैं, ऐसे तरीके के सवाल करे हैं। हाँ, क्या बोल रहा है देखो, अब तो मैंने आपको रटवा भी दिया है, strongest reducing agent, reducing agent बोल रहा है तो क्या देखो, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। रिड्यूसिंग एजेंट सामने वाले को रिड्यूस करेगा, सामने वाले को रिड्यूस करेगा, खुद का क्या होगा? ऑक्सीडेशन। तो क्या देखो, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। अब यहां देख, अब यहां देख, यहां पे देखो प्लस टू से जीरो रिडक्शन, प्लस थ्री से जीरो रिडक्शन, प्लस वन से जीरो रिडक्शन, प्लस थ्री से प्लस टू रिडक्शन। तो ये सारी वैल्यूज क्या दे रखी हैं? रिडक्शन पोटेंशियल। गड़बड़ है, आपको क्या निकालना है? ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। तो सबके साइन क्या कर दो बेटा, उल्टी। तो यहां कर दो plus zero point seven six two, plus zero point seven four zero. तो यहां पे जीरो, यहाँ पे जीरो पॉइंट सेवन सेवन, यहाँ पे माइनस जीरो पॉइंट सेवन सेवन। सबके साइन पलट दो। अब देखो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल सबसे ज्यादा किसका है? पहले वाले का, पहले वाले का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल सबसे ज्यादा पहले वाले का। तो सीधा सीधा उत्तर आपका जिंक, जिंक। तो यहाँ पे जिंक पहला ऑप्शन। यार एक बार यार दिल से बता दो कि इस तरीके के सवाल कर लेंगे हम बेटा। आज के ही, आज के ही जो सेशन है उसमें ये तीसरे तरीके, तीसरी बार हमने ये सवाल करा है इस तरीके का। क्या हम अब ये सवाल कर लेंगे? बताइए, क्या हम ये सवाल कर लेंगे? क्या हम ये सवाल कर लेंगे? क्या हम ये सवाल करने में सक्षम हैं? हम्म हम्म ये सवाल हो जाएगा अब। ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो अब ये बताओ, फॉर्मूला बताया था बेटा आपको हाइड्रोजन के लिए, फॉर्मूला बताया था बेटा आपको हाइड्रोजन के लिए, हाइड्रोजन के लिए अगर रिडक्शन होता है, अगर रिडक्शन होता है तो क्या फॉर्मूला होता है? Minus zero point zero five nine one into P H. Reduction होता है तो माइनस साइन लगता है। अगर बेटा ऑक्सीडेशन होता है तो कितना लगता है? Plus zero point zero five nine one into P H. PH की वैल्यू कितनी दे रखी है? वन। आपसे क्या पूछा है अब बताओ जरा, ऑक्सीडेशन पूछा है या रिडक्शन पूछा है? सवाल में बताइए, ऑक्सीडेशन पूछा है या रिडक्शन? मैंने आपको क्या बताया था, the potential of hydrogen electrode. कुछ नहीं दे रखा तो रिडक्शन की बात कर रहा है, कुछ नहीं दे रखा तो, तो रिडक्शन की बात कर रहा है, तो कुछ नहीं, सिंपली आपका बन जाएगा minus zero point zero five nine one into one. तो आंसर बेटा आपका थर्ड ऑप्शन। कुछ नहीं बोला है तो रिडक्शन बताओ, कुछ नहीं बोला है तो क्या बताओगे? रिडक्शन बताओगे। ऑक्सीडेशन बोल देता तो ऑक्सीडेशन बता देते, रिडक्शन बोल देता तो रिडक्शन बता देते, कुछ नहीं बोला है तो रिडक्शन ही बताएंगे, कुछ नहीं बोला है तो रिडक्शन ही बताएंगे। ठीक है सर, ठीक है सर, ये सब कर लेंगे बेटा, ये सब कर लेंगे बेटा, ये सब कर लेंगे। आहा हा हा, अच्छा अब ये देखो, मैं आपको कल बोल रहा था ना, मैं सवाल लेके आया था कल, मैं बोल रहा था। अब देखो थोड़े से इलेवेंथ की केमिस्ट्री के भी करवा रहा हूं मैं आपको, है ना। आ जाओ बेटा, बस पंद्रह बीस मिनट का सेशन और रहेगा। कल जो आप लोगों के जो इक्विलिब्रियम और जो थर्मो और जो भारी भारी आपके चैप्टर थे इलेवेंथ की केमिस्ट्री के भी थोड़े बहुत सवाल कर लो, ठीक है। कल ये सवाल करवाया है, इस तरीके के सवाल कल करवाया है। कैसे करना जरा ट्राई करो, ट्राई करो। अब मैं नहीं करूंगा बेटा, अब मैं नहीं करूंगा, अब आप करोगे बेटा, अब आप करोगे। कर कल बेटा तीन सोल्यूशन मिक्स करवाए थे, आज दो सोल्यूशन है। करना जरा एक बार ट्राई करो जरा इनसे। Equal volume of two acid, मैं लिखते हुए तो चलता हूं बेटा, है ना। एक है बेटा जिसकी वॉल्यूम V pH चार, वॉल्यूम V pH पांच। कैसे करवाया था ऐसे मैंने, कैसे करवाया था? यहां से H plus, क्या यहां से H plus ये लिख सकते हो? क्या लिखोगे? Ten to the power minus four लिखोगे। पीएच अगर चार है तो H plus कितना है? Ten to the power minus four. pH पांच है तो H plus कितना है बेटा? Ten to the power minus five. बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। ये है कॉन्सेंट्रेशन, ये है कॉन्सेंट्रेशन, ये है वॉल्यूम, ये है वॉल्यूम। तो मेरे भाई अगर मेरे को यहां से मोल्स लिखने हैं तो यहां से मोल्स में क्या लिखूंगा? कॉन्सेंट्रेशन और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर दो, कॉन्सेंट्रेशन और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर दो। क्या ये लिखूंगा? Ten to the power minus four V. क्या यहां से मोल्स लिखूंगा? Ten to the power minus five V. सही है। टोटल मोल्स कितने आ गए? टोटल मोल्स कितने आ गए? टोटल मोल्स कितने आ गए? तो यहां पे देखो टोटल मोल्स H plus के कितने हैं? Ten to the power minus four V plus ten to the power minus five V. सही है।
टोटल वॉल्यूम, टोटल वॉल्यूम कितनी आ गई बेटा? V plus V which is what 2V, which is what 2V, which is what 2V। तो यहाँ पे H plus की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है, H plus की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है, मोल्स कितने हो गए, ten to the power minus four V plus ten to the power minus five V upon total volume two V. सही है। अब क्या करते हैं, V से V कैंसिल कर दो। हाँ, अब क्या सिखाया था कल, सिखाया था कल, सिखाया था क्या, ये ten to the power minus four, ये ten to the power minus five, इस माइनस फाइव को क्या करो, इस माइनस फाइव को क्या करो, इस माइनस फाइव को क्या करो, इग्नोर। बताया था इसको इग्नोर कर दे, जो भी छोटी वैल्यू थी। कल बेटा तीन वैल्यू थी, उसमें से दो को इग्नोर कर दिया था, आज दो वैल्यू है तो उसमें से एक को इग्नोर कर दिया, तो आपका आंसर क्या आ रहा है, आपका आंसर क्या आ रहा है, ten to the power minus four into one by two. सही है। और यहां से पीएच निकाल लेना। अच्छा, आपसे H plus concentration ही पूछा है, आपसे H plus concentration ही पूछा है, तो इधर लिख दो zero point five into ten to the power minus four, तो इसको लिख दो five into ten to the power minus five, five into ten to the power minus five. ठीक है, तो आंसर क्या आ रहा है, ये रहा आंसर। कल करवाया था या नहीं करवाया था बाबू, कल करवाया था या नहीं करवाया था बाबू, हम्म, कल करवाया था या नहीं करवाया था? ये सेम चीज रिपीट कल हुई थी या नहीं हुई थी? हैं बाबू, हैं बाबू, जरा देख बाबू, यहां देख, करवाया था या नहीं करवाया था, खुद देख बेटा, किथे गए हो, किथे गए हो, किथे गए हो बेटा, करवाया था या नहीं करवाया था? मैं वो ये रहा, ये रहा सवाल, ये रहा सवाल, देखो पीएच बेटा तीन था, चार था, पांच था, तीन चार पांच, यहाँ पे ten to the power minus three minus four minus five, ये वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करा था, टोटल मोल्स आ गए थे, फिर बेटा टोटल वॉल्यूम से डिवाइड कर दिया था, फिर देखो माइनस माइनस थ्री था, माइनस फोर था, माइनस फाइव था, माइनस फोर और माइनस फाइव को इग्नोर कर दिया था, तो केवल माइनस थ्री बचा था। आज क्या है बेटा, यहाँ पे ten to the power minus four और ten to the power minus five था, माइनस फाइव को इग्नोर कर दिया था, जो भी छोटी वैल्यू हो उसको कर देना इग्नोर। ठीक है, ठीक है, चलो ये करो। अब अब यहाँ पे दिक्कत आती है बच्चों को, एटॉमिक स्ट्रक्चर। बस बेटा छोड़ रहा हूं मैं, अब हम लोग ऑलमोस्ट एंड पे आ चुके हैं, है ना, दस मिनट में आप लोगों की क्लास खत्म कर देंगे, दस मिनट में आप लोगों की क्लास खत्म कर देंगे, आ जाओ।
आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आ जाओ। कल बेटा इलेवेंथ की ऑर्गेनिक कर रहे हैं, कल बेटा जीओसी आएगी, कल बेटा आईयूपीएसी आएगा, हाइड्रोकार्बन की रिएक्शन आएगी, मजेदार, धुआं उठेगा बेटा, धुआं उठेगा। करो। Which of the following configuration is not according to Hund's rule of maximum multiplicity? Hund's rule बेटा कौन सा फॉलो नहीं करता है? Hund's rule बेटा कौन सा फॉलो नहीं करता है? Hund's rule बेटा कौन सा फॉलो नहीं करता है? Hund's rule क्या बोलता था? Hund's rule बोलता था पेयरिंग तब करना जब हर किसी ऑर्बिटल में एक एक इलेक्ट्रॉन हो of same spin. Second option देखो बेटा, अभी तो बेटा घर खाली थे, घर खाली थे, पहले ही बेटा जोड़े बना दिए, हाँ गड़बड़, पहले ही बेटा जोड़े बना दिए, घर तो खाली पड़े हैं, घर तो खाली पड़े हैं, तुमने पहले ही जोड़े बना दिए, तो ये गड़बड़ है। यही आंसर है, यही आंसर है, ठीक है। चलो अब ये करो बेटा, in an hydrogen atom energy of first excited state, energy of first excited state, आपसे टोटल एनर्जी पूछ दी है minus three point four electron volt. आपको बोल रहा है kinetic energy of same orbit, kinetic energy क्या रेशियो होता है, क्या रेशियो होता है? अगर आपको टोटल एनर्जी पता है, काइनेटिक एनर्जी कैसे निकालोगे? इसका जो माइनस साइन है इसको झाड़ दो, माइनस साइन को झाड़ दो, माइनस साइन को झाड़ोगे तो ये क्या बनेगा बेटा, plus three point four electron volt. और टो, और पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकलती है? Simply two times total energy, तो two times minus three point four which is minus six point eight electron volt. ठीक है, तो आपको, आपको काइनेटिक पूछी थी, kinetic is this, kinetic is this, सही है? बताइए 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 बताइए, सही है, सही है, सही है। चलो इसी बात पे आ जाओ, इसी बात पे आ जाओ, इसी बात पे आ जाओ। The orbit having Bohr radius equal to first orbit of hydrogen atom. Radius का फॉर्मूला बोलो बेटा, रेडियस का फॉर्मूला बोलो। रेडियस का फॉर्मूला होता है 0.529 n square by z। तो अगर बोल रहा है फर्स्ट ऑर्बिट हाइड्रोजन एटम का, तो z की वैल्यू वन, फर्स्ट ऑर्बिट की वैल्यू वन, तो यहाँ पे आर एन क्या आ रहा है 0.529 n square by n, कितना आ गया 0.529। ठीक है, तो ये कहां बैठेगा, एन स्क्वायर बाय जेड, मेरे हिसाब से फोर्थ ऑप्शन में बैठेगा, फोर्थ ऑप्शन में बैठेगा। मतलब basically n square by z है ना, वो कैंसिल होना चाहिए, एन स्क्वायर बाय जेड क्या होना चाहिए, कैंसिल होना चाहिए। ये बेटा रेशियो क्या आना चाहिए, वन आना चाहिए। ये रेशियो वन आएगा तो जो रेडियस है वो 0.529 आएगा, 0.529 आएगा। तो एन स्क्वायर बाय जेड, तो यहाँ पे बैठ रहा है बेटा एन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, यहाँ पे देखो बेटा टू का स्क्वायर, जेड बेरिलियम है, बेरिलियम है तो जेड बेटा कितना फोर, तो यहाँ पे कितना आ रहा है वन आ रहा है।
बताइए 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 बताइए, एक बार यस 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 लिखिए बेटा। ये एन स्क्वायर बाय जेड अगर वन होगा, ये अगर वन होगा तभी तो बेटा रेडियस कितना आएगा 0.529, जो कि क्या है first radius of hydrogen atom. First radius of hydrogen atom की वैल्यू होती है 0.529, तो ये आना चाहिए था वन। अब ये वन देख लो कहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है बेटा एन स्क्वायर, टू का स्क्वायर कितना हो गया फोर, इसकी वैल्यू जेड की वैल्यू फोर, फोर बाय फोर one, ठीक है। अच्छा ये करो बेटा, which of the following, what are the values of orbital angular momentum of an electron? Orbital angular momentum, orbital angular momentum क्या होता है बेटा? L into L plus one under root h upon two pi. अब सुन लो ध्यान से, ये h by two पाई को हम क्या बोल सकते हैं, h by two पाई को हम लोग क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे हम लोग L into L plus one under root h bar भी लिख सकते हैं, h बार भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो बेटा, यहाँ पे देखो बेटा आपका वन एस है तो L की वैल्यू क्या जीरो, ठीक है। थ्री एस है तो L की वैल्यू क्या जीरो है ना, S है ना बेटा, S है तो L की वैल्यू जीरो, जीरो डालो यहाँ पे, जीरो डालो यहाँ पे, zero into zero plus one, तो ये तो पहले जीरो ही आएगी, जीरो ही आएगी, तो पहले दो तो जीरो होने चाहिए, फोर्थ ऑप्शन में है और फर्स्ट ऑप्शन। अब थ्री डी, थ्री डी तो L की वैल्यू कितनी टू। अब जरा यहाँ पे डालो टू, यहाँ पे डालो जरा two, two into two plus one under root h bar, तो टू इंटू थ्री रूट सिक्स पहला ऑप्शन, ठीक है। बताइए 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 बताइए, सही है सही है सही है। अच्छा चलो ये करो, इस तरीके के कैसे करोगे जरा सवाल, इस तरीके कैसे करोगे सारा सवाल? आयनिक बेटा, आयनिक आयनिक करना जरा, केएसपी से सवाल है ये, केएसपी से सवाल है। Solubility product expression of a salt M X four. अब सबसे पहली बात, एम एक्स फोर कैसे टूटेगा? ये टूटेगा एम प्लस फोर और फोर एक्स माइनस, ऐसे टूटेगा। अब यहां पे देखो, अगर यहां पे देखो, यहां पे क्या है बेटा वन है, तो इसकी सॉल्युबिलिटी क्या मानोगे, एस मानोगे। यहां पे क्या है बेटा फोर है, तो इसकी सॉल्युबिलिटी क्या मानोगे, फोर एस।
अब जरा बताओ केएसपी कैसे लिखोगे? अब केएसपी कैसे लिखोगे? केएसपी लिखोगे m प्लस फोर की कॉन्सेंट्रेशन, x माइनस की कॉन्सेंट्रेशन, और यहाँ पे स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट बेटा पावर में डालना मत भूलना, ये भूल जाते हैं बच्चे, स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को पावर में डालना भूल जाते हैं। अब यहाँ पे देखो m प्लस फोर कितना है, s, तो इसकी जगह डालो s, इसकी जगह डालो s, x माइनस कितना है बेटा फोर एस, तो इसके जगह डालो बेटा फोर एस की पावर फोर, ये मत भूलना बेटा। तो यहाँ पे s की पावर फोर और एक s, तो ये तो s की पावर फाइव हो गया, और फोर की पावर फोर कितना आएगा, फोर की पावर फोर ये आएगा टू फिफ्टी सिक्स, तो ये आ रहा है बेटा टू फिफ्टी सिक्स एस की पावर फाइव। आंसर बेटा पहला ऑप्शन। ये मत भूलना भाई, ये बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, सिंपल मल्टीप्लाई कर देते हैं, s into four S, S into four S, तो बोलते हैं फोर एस स्क्वायर। नहीं, यहां पे बेटा फोर एस की पावर फोर आएगा, इसकी पावर चार आएगा, क्योंकि चार क्या है, स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कहां जाता है बेटा, पावर में जाता है। सही है, सही है, बताइए हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना? ठीक है, चलो ठीक है यार, एंड करते हैं अब हम, एंड करते हैं अब हम, एंड करते हैं, ठीक है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, एंड कर रहे हैं, एंड कर रहे हैं, लेकिन बेटा दो मिनट आप लोगों से बातचीत करेंगे। सबसे पहले मुझे ये बताओ, प्रहार, अगर प्रहार में बेटा मजा आ रहा है कि सर शानदार है, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी शानदार हो रही है, रिवीजन भी शानदार हो रहा है, तो एक बार बेटा दिल बना दिया जाए चैट सेक्शन में, एक बार बेटा दिल बना दिया जाए चैट सेक्शन में, एक बार दिल बना दिया जाए चैट सेक्शन में कि सर बहुत मजा आ रहा है, ठीक है। अब देखो ज्यादा सेशन बचे हुए नहीं है, ज्यादा सेशन बचे हुए नहीं है। इलेवेंथ की ऑर्गेनिक है, ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक है, और इनऑर्गेनिक तो पूरी एक साथ ले ली है। क्यों? इनऑर्गेनिक में फटाफट फटाफट सवाल हो जाते हैं, तो मैंने पूरी इनऑर्गेनिक एक साथ ही ले ली। और अब तो ज्यादा चैप्टर बचे भी नहीं है बेटा, ज्यादा चैप्टर बचे भी नहीं है। मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है? मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है? ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। अब मेरी बात सुन लो बेटा, मैं पहले ही बता रहा हूँ, अभी बेटा मैं लिंक भेज रहा हूँ आपको यलगार का, सुन लो ध्यान से। अभी बेटा मैं आप लोगों को यलगार का लिंक भेज रहा हूं, सारे बच्चे उसमें एनरोल करेंगे। यलगार में बेटा सारे बच्चे एनरोल करेंगे। इट इज एब्सोल्युटली फ्री, एक भी चार्ज नहीं लिया जा रहा है आपसे, एक रुपया भी नहीं लिया जा रहा है। यलगार में अभी के अभी फॉलो करोगे, सेवेंथ अप्रैल को बेटा टेस्ट है, सेवेंथ अप्रैल को बेटा टेस्ट है पूरी ट्वेल्थ की केमिस्ट्री का, ठीक है। और एक बार बेटा सेवेंथ अप्रैल का टेस्ट हो जाएगा, नेक्स्ट जो फोर्टीन्थ अप्रैल को टेस्ट होगा, हर संडे टेस्ट है। फिर मैं फुल लेंथ आप लोगों को फुल मॉक दूंगा, फुल मॉक आपको टेस्ट दिलवाऊंगा, फुल मॉक आप लोगों को टेस्ट दिलवाऊंगा, ठीक है। उससे पहले बेटा हम एक हमारा रिचुअल करेंगे, हम एक हमारा रिचुअल करेंगे। रिचुअल क्या है? चैट सेक्शन देखिए बेटा, कल का सेशन जो कि इलेवेंथ की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, इलेवेंथ की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, उसको पिन कर रखा है, साथ में चलेंगे और वहां पर बेटा अभी ही बेटा हजार लाइक्स कराएंगे फटाक से बेटा, एक हजार लाइक अभी के अभी हो जाने चाहिए। भाग के आओ, भाग के आओ बेटा, भाग के आओ, मैं भी पहुंच गया हूं। <laughs> आजकल बेटा मेरे से मेरे से बोलने से पहले ही बच्चे पहुंच जाते हैं ना, होशियार है बेटा, होशियार है, है ना, होशियार बच्चा है। जल्दी पहुंचो वहां पे, जल्दी बोलो पहुंचो वहां पे बेटा। जब मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं तो आप लोगों से भी मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप लोग बेटा एटलीस्ट सेशन को लाइक तो कर ही सकते हो, है ना, इतना तो आप लोग मेरे से मेरे लिए कर सकते हो। भाग के आओ बेटा वहां पे, भाग के आओ। देखो चैट सेक्शन में पिन कर रखा है मैंने, कमेंट में पिन कर रखा है, चैट सेक्शन में पिन कर रखा है लिंक कल का, जिसमें हम इलेवेंथ की केमिस्ट्री कर रहे हैं ऑर्गेनिक। <clears throat> फॉर्मूला शीट बेटा, फॉर्मूला शीट मैंने भेज दी है, मैं एक और बार भेज दूंगा, ठीक है, घबराओ मत बेटा। फॉर्मूला शीट मैंने ऑलरेडी भेज दी है, एक और बार भेज दूंगा। जल्दी पहुंचो बेटा, जल्दी पहुंचो, फटाक से लाइक करो वहां पे। नोट्स बेटा आप लोग को एनोटेड फॉर्म में अभी रात में ही मिल जाएंगे, sorry without annotation, without annotation रात में ही मिल जाएंगे। एक बार खुद से सवाल करिएगा, खुद से सवाल करिएगा, और विद एनोटेशन मैं आपको कल भेजूंगा, विद एनोटेशन कल भेजूंगा, विदाउट एनोटेशन मैं आप लोगों को आज ही भेज दूंगा, रात में ही भेज दूंगा, ठीक है। चलो फटाक से बेटा लाइक करेंगे, फटाक से लाइक करेंगे, फटाक से लाइक करेंगे, फटाक से लाइक करेंगे बेटा। हजार लाइक हो गए। अबे यार क्या ढीले हो यार, क्या ढीले हो यार, हैं हैं गजब ढीले हैं यार। फटाक से लाइक करो यार, ऐसे थोड़ी ना बेटा, कंजूसी नहीं करनी है, कंजूसी नहीं करनी है। चलिए हाँ बेटा और ज्यादा क्वेश्चंस कराएंगे अब बेटा। जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस अभी हमने जो Physical Chemistry में करें, Physical Chemistry में समझी है ना आप लोग का समय ज्यादा लगता है क्वेश्चन कराने में, क्योंकि एक एक चीज समझानी भी पड़ती है, फॉर्मूलेज भी होते हैं, कैलकुलेशंस भी होते हैं। ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक में आप देखेंगे नंबर ऑफ क्वेश्चंस हम लोग बहुत ज्यादा इंक्रीज कर देंगे, क्योंकि फटाक जल्दी जल्दी होते हैं बेटा। ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक में जल्दी होते हैं, Physical Chemistry में थोड़ा समय लगाते हैं आपके क्वेश्चन, इसलिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे कंपैरेटिवली कम होते हैं। ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक में आप लोगों के बढ़ जाएंगे, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो ऑल राइट सर, आज के क्वेश्चन का क्या बोल रहे हो बेटा? हाँ जी All right, done done. Last question में एस की पावर फाइव कैसे हुआ? अरे मेरे हीरो हीरा लाल, इधर आ, इधर आ, इधर आ, इधर आ, इधर आ, इधर आ। यहाँ पे देख, ये अगर एस की पावर फोर है और यहाँ पे एस की पावर वन है और वन प्लस फोर कितना होगा, फाइव होगा ना बेटा, तो एस की पावर फाइव हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे एस की पावर फोर है ना बेटा ये, ठीक है आयुष, यलगार का लिंक भेज रहा हूं मैं। चलो जी, thank you thank you thank you thank you thank you thank you thank you. Comment बेटा जरूर कर देना, कमेंट बेटा जरूर कर देना, बढ़िया बढ़िया बेटा, प्यारे प्यारे कमेंट करके जाइए, शानदार शानदार कमेंट करके जाइए। मजा आया बेटा आज भी, खूब मजा आया। कल मिलते हैं बेटा ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के साथ, ठीक है। चलो यलगार का लिंक भेज रहा हूं मैं, उसको अभी ही आप लोग एनरोल कर लीजिएगा। Thank you thank you thank you, have a great day, see you guys, bye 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 bye.